जैसे ही अपने बेड्रूम से बाहर निकली तो सिध्धार्थ ने देखा कि अर्मान सोफे से उड़ चुका है। जैसा कि सिध्धार्थ ने सोचा था, अर्मान इस वक्त उदास चहरा बनाए तनुचा की तरफ ही देख रहा था। इसके बाद सिध्धार्थ ने तनुचा की त अर्मान को देखकर अचानक तनुजा के हाथ हवा में ही जम से गए। उसने सोचा ही नहीं था कि अर्मान अगले ही दिन वहां पहुँच जाएगा। इतनी छोटी उमर में शादी ही क्योंकि अभी तो उसके हसने खेलने के दिन थे। यहां सिध्धार्थ को टेंशन हो रही थी कि कहीं तनुजा और अर्मान उसके अपार्टमेंट में जगड़ा करना ना शुरू कर दें। इसलिए वो जट से तनुजा के आगे आकर खड़ा हो गया. मेरे सामने साथो, अर्मान सिध्धार्थ से बुला. अर्मान ये कहते हुए तनुजा को घूर रहा था. तनुजा इस वक्त सिध्धार्थ के पीछे चुपी हुई थी. क्या तुम मुझसे शादी करके पच्छता रही हो? अर्मान ने गुसे से कहा तनुजा अर्मान की बात सुनकर चुप पड़ गई अगर तनुजा इस बात का जवाब ना मी देती तो वो अर्मान से इस जगडे में हार जाती और अर्मान दुबारा पहले की तरह उसे कंट्रोल करने लगता वहीं दूसरी तरफ अगर वो हां कहती तो इससे उन दोनों के रिष्टे में दरारा जाती इस जवाब से उन दोनों का रिष्टा तूटने की कगार पर भी आ सकता था अर्मान को भी तनुजा से ये सवाल पूछने के बाद बहुत अफसूस हो रहा था अगर सच में तनुजा हां कह देती तो अर्मान क्या करता क्या वो तनुजा को डिवोर्स दे देता उसने कभी तनुजा के साथ अपना रिष्टा इस तरह खत्म करने के बारे में सूचा तक नहीं था वो तो अपनी पूरी जिंदगी हसी खुशी तनुजा के साथ बिताना चाहता था अचानक उन दोनों के बीच खड़े सिद्धार्ट ने अपने सिर पर हाथ फेड़ते हुए कहा मुझे लगता है तुम दोनों को अकेले में बैट कर बात करनी चाहिए अभी तुमारे शादी हुए ज्यादा वक्त नहीं हुआ है और तुम दोनों अभी से इतना जगड़ा करने लगे हो सिद्धार्ट ठीक कह रहा है अर्मान ने एक गहरी सांस लेते हुए कहा सिद्धार्ट की बात सुनकर अर्मान को अब थोड़ा अच्छा फील हो रहा था पहली बार उसे लगा कि सिद्धार्ट इतना भी अकड़ू नहीं है जितना वो समझता है ठीक है तो तुम बाहर चले जाओ मैं और तनुचा आराम से अकेले में बात करना चाहते हैं अर्मान ने कहा तुम दोनों किसी भी रूम में जाकर बात कर सकते हो ये मेरा अपार्टमेंट है फिर भला मैं यहां से क्यों जाओ इतना कहकर सिद्धार्ट कीचन की तरफ चला गया सिद्धार्ट को डर था कि कहीं तनुचा और अर्मान की बीच जगड़ा बढ़ना चाहे इसलिए वो तनुचा को अर्मान के साथ अकेला नहीं छोड़ना चाहता था इस वक्त उसने अपने अपार्टमेंट में ही रहना बेहतर समझा सिध्धार्थ की बात सुनकर अर्मान चुपचाप तनुजा को अपने साथ एक रूम में लिग गया वो दोनों जैसे ही रूम के अंदर पहुँचे तो अर्मान ने तनुजा को पूलों का गुलदर्सा देते हुए कहा तनुजा मैं मानता हूँ कि तुम्हारे साथ बहुत स्ट्रिक्ट हूँ मैं लेकिन मैं चाहता था कि तुम और हमारा भोने वाला बेबी सेफ रही तुम प्रेगनेंट हो मैं नहीं चाहता कि तुम्हारे साथ किसी भी तरह का कोई हाथसा हो जाए मुझे ये बिल्कुल पसंद नहीं कि तुम बाहर का unhealthy और unhygienic खाना खाओ तुम्हें पता है या unhygienic खाना खाने से लोगों की मौत भी हो जाती है भले ही हम दोनों की जिन्दगी जियादा लंबी नहो पर मैं अपनी जिन्दगी का हर पल तुम्हारे साथ बिताना चाहता हूँ अगर इसमें मेरे साथ तुम ही ना हुई तो मैं अकेला जी कर क्या करूँगा मैं तुम्हें खुद से पहले मरता हुआ नहीं देख सकता तनुजा प्लीज घड़ चलो अर्मान ने आगे कहा अर्मान भी न उसे तो ये भी नहीं पता था कि अपनी वाइफ को कैसे मनाती है लेकिन अर्मान ये सब कहता हुआ बहुत प्यारा लग रहा था उसकी बातों से साफ पता चल रहा था कि वो तनुजा की बहुत फिकर करता है तनुजा ने कभी सोचा भी नहीं था कि अर्मान उसकी इतनी परवाह करेगा अब वो समझ गई थी कि अर्मान उससे कितना प्यार करता है अचानक तनुजा की आखों में नमी आ गई उसका मन कर रहा था कि वो अर्मान को कस के हग कर ले पर अफसोस वो अर्मान से अब भी गुस्सा थी जिस वजह से उसने ऐसा कुछ नहीं किया अर्मान मैं जानती हूँ कि तुम मेरी फिकर करते हो माना जब मैं अकेली थी तो मैंने अपनी हेल्थ की परवा नहीं की पर अब मैं बीबी और तुमारे लिए खुद का अच्छे से ख्याल रखूँगी मैं बाहर का खाना कम कर दूँगी पर प्लीज तुम मुझे बाहर का खाना खाने से मत रोकना मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता जब तुम मुझे पर रोक टोक लगाते हो जब हम घर पर होते हैं तो तुम मुझे से वो सब करवाते हो जो मुझे करना बिल्कुल पसंद नहीं है जैसे कि वो पेट्रियोटिक फिल्म सेखना अर्मान कभी-कभी तो लगता है कि जैसे मैं इस रिष्टे से तंग आ गई हूँ तुम बहुत ही डॉमिनेटिंग हो तुम कभी मुझे नहीं समझते तुम बस हमेशा अपनी चलाते रहते हो मैं ऐसी जिन्दगी नहीं जीना चाहती तनुजा ने कहा तनुजा की बात सुनकर अर्मान हैरान रह गया उसने कभी नहीं सोचा था कि जिससे वो खुशाल जिन्दगी समझ रहा है असल में वो तनुजा के नजरों में कैद के सिवा कुछ नहीं था अर्मान क्या तुम मेरी एक बात मानोगे मैं रोज बाहर का खाना नहीं खाऊंगी पर क्या हम हफते में एक बार बाहर का खाना खा सकते हैं अगर तुम मेरी बात नहीं मानोगे तो हमें दूसरा रास्ता चुनना पड़ेगा शायद हम दोनों को एक गूसरे से दूर रहकर थोड़ा वक्त अकेले में बिताना चाहिए ताकि चीज़ें बहतर हो सकें इससे हमें एक दूसरे की एहमियत पता चल जाएगी तनुजा के बिना उसे अपना घर खाली खाली लग रहा था वो एक पल भी तनुजा के बिना नहीं रह सकता था इसमें कौन सी बड़ी बात है तुम यहीं चाहती हो ना कि मैं तुमारी बात मानो ठीक है जैसा तुम कहोगी मैं वैसा ही करूँगा इन फाक्ट मैं तो इसलिए ही यहां आया था तुम ठीक कह रही थी अगर मैं तुमारी जगा होता तो मैं भी ऐसा ही करता आफ्टर ओल हस्बन को अपनी वाइफ की बात सुनने चाहिए अब से जैसा तुम कहोगी मैं वैसा ही करूँगा अर्मान तनुजा को समझाते हुए बोला अर्मान आखिर इतनी जल्दी तनुजा की बात कैसे मान गया अर्मान को अचानक बदलता देख तनुजा हैरान रह गई उसे समझ नहीं आया कि वो अर्मान से अब आगे क्या कहे तनुजा को उसकी बातों पर यकीन नहीं हो रहा था तनुजा को चुप देख अर्मान ने धीरे से कहा मैंने अभी जो कुछ कहा क्या तुम्हें उस पर विश्वास नहीं है कल तुमने ही तुम्हें अकेले बैठकर तुम्हारी बातों पर गौर करने को कहा था मैंने अच्छे से तुम्हारी कही बातों पर गौर किया और तब ही मैं इस नतीजे पर पहुँचाँ कि अब से मैं तुम्हारी हर बात मानूँगा सची, कहीं घर पहुँचने के बाद तुम अपनी बातों से पलट तो नहीं जाओगे तनुजा ने कहा वो अर्मान पर शक कर रही थी क्या मैं तुम्हें ऐसा इंसान लगता हूँ मैं अपने वादे का पक्का हूँ मैं तुमसे प्रॉमिस करता हूँ कि तुम्हारी हर बात मानूगा पता है मैं आज सुबह पांच बजे उठकर तुम्हारे लिए ब्रेक्वस्ट बना कर लाया हूँ सिर्फ सिधार्थी अकेला नहीं है जैसे खाना बनाना आता है अर्मान इतराते हुए बोला तनुजा को विश्वास नहीं हो रहा था कि अर्मान ने सुबह जल्दी उठकर उसके लिए खाना बनाया है तब ही अचानक अर्मान आगे बढ़ा और तनुजा को कसकर हक करते हुए उसके गालों पर किस करने लगा इसके बाद उसने भारी आवास में कहा मैं कल यहां नहीं था कई मेरी गयर मौजूदी में हमारे बेबी ने तुम्हें परिशान तो नहीं किया बिल्कुल भी नहीं तनुजा ने अपना सिर ना में हिलाते हुए कहा हमारा बेबी बहुत समझतार है कल तो तुम्हारी गयर मौजूद्गी में इसने मुझे बिल्कुल परिशान नहीं किया शायद तुम्हारे साथ रहकर ये भी तंग आ गया था तनुजा ने मजा की अंदाज में कहा मुझसे और तंग अर्मान हस्ते हुए बोला मैं तो रोज अमारे बेबी को अच्छी-च्छी कहानिया सुनाता हूँ मिर भला ये मुझसे परिशान क्या हुने लगा तुमारी बोरिंग कहानिया सुन-सुन कर ही तो ये परिशान हो गया तनुजा मनी मन बढ़ बढ़ाई अच्छा तुम ये सब छोड़ो और मेरे हाथ का बना गर्मा गर्म खाना खाओ इतना कहकर अर्मान ने तनुजा की कमर पर हाथ रखा और वो उसे बेडरूम से बाहर ले आया सिद्धार्थ उन दोनों को एक साथ देख कर दंग रह गया उन दोनों को रूम में गए अभी ज्यादा वक्त नहीं हुआ था इतनी चल्दी उन दोनों के बीच सुला भी हो गई सिद्धार्थ मन ही मन बढ़ बढ़ाया इसके बाद अर्मान ने तनुजा को टिफिन पकड़ा दिया इसके बाद तनुजा ने जैसे ही पहला टिफिन बॉक्स खोला तो उसमें एक बॉल्ड एग रखा था तनुजा थोड़ी देर के लिए हैरान रह गई तब ही अर्मान ने जट से कहा प्रेगनन्ट वुमेंज को रोज एक बॉल्ड एक तो जरूर खाना चाहिए ठीक है इतना कहकर तनुजा ने वो बॉक्स बंद करके दूसरा टिफिन बॉक्स खोला दूसरे बॉक्स में अर्मान ने अंडे के ओमलेट बना कर उसे हार्ट शेप में कट करके रखा था बॉक्स खोलता देख अर्मान मुस्कुराते हुए बोला यह हार्ट शेप आमलेट मेरे प्यार को रेप्रेजेंट करता है अर्मान की बात सुनकर तनुजा चुप पड़ गई लंच बॉक्स देखकर ही तनुजा की सारी भूक भाग गई थी उसका तीसरा बॉक्स खोलने का बिल्कुल मन नहीं कर रहा था जैसे तैसे तनुजा ने तीसरा बॉक्स खोला तो उसने देखा कि टिफिन के अंदर दूध और ड्राइफ रूट है अब तनुजा के पास बोलने के लिए शब्द नहीं थे अर्मान तनुजा के लिए ब्रेक्वस्ट में बस अंडे और दूध लेकर आया था तनुजा का उतरा हुआ चेहरा देख अर्मान उसे समझाते हुए बोला पहले मैंने सोचा था कि मैं तुमारे लिए छोले भटूरे बनाके लाओंगा लेकिन तुम्हें तो पता ही है कि मैं खाना बनाने में बिलकुल अच्छा नहीं हूँ मैं खिचड़ी बनाने की भी सोच रहा था पर अफसोस मुझ से वो बनी ही नहीं इसलिए मैं तुमारे लिए ये सब ले आया। सिधार्थ ने आगे बढ़कर जैसे ही खाने की तरफ देखा तो वो पूरी तरह से हरान रह गया। अर्मान के खाने को देखकर सिधार्थ को लग रहा था कि शायद उसने शिवानी को टेस्टी खाना खिला कर बिगार दिया है। अर्मान के कर सिधार्थ किचन में वापस चिला गया। सिधार्थ की बात सुनकर अर्मान चुप पड़ गया। उसने अपने हाथ की मुठी बनाते हुए गुस्से से कहा। भले ही मैंने जो भी बनाया है वो दिखने में इतना टेस्टी ना हो पर ये बहुत हेल्दी है। चाहे लोग जितना भी डिलिश्यस खाना क्योंना बना लें पर वो मेरी तरह हेल्दी खाना कभी नहीं बना पाएंगे। तुम बिल्कुल ठीक कह रहे हो। तनुचा अपने चेहरे पर जूठी मुस्कान लाते हुए बोली। तनुचा खुद को मन ही मन समझा रही थी कि शायद अर्मान ने ये सब बना कर ठीक ही किया है। अगर वो उसके लिए छोले भटूरे या खिचडी बनाने की कूशिश भी करता तो उसका टेस्ट बहुत ही बेकार होता। कुछ देर बाद सिधार्थ मैगी के चार बोल्स लेकर किचन से बाहर आया। सिधार्थ के हाथ में चार बोल्स देखकर तनुचा थोड़ी देर के लिए हैरान रह गई। फिर बोली। सिधार्थ याँ तो सिर्फ हम तीन ही लोग हैं तुम ये चौती बोल किसके लिए लाए हो। और वो मुझे लगा कि शिवानी को भी ब्रेक्वस्ट पर बुलाओगी तुम। सिधार्थ ने कहा। शिवानी ने कहा था कि वो आज पहला लेक्चर अटेंड नहीं करेगी, उसे रेस्ट करना है, इसलिए वो सो रही है। शिवानी ने मुझे कल रात ही मेसेज कर दिया था कि वो आज सुबह हमारे साथ ब्रेक्वस्ट नहीं कर पाएगी, अब तुम्हें और अर्मान को ही बची हुई मैगी खानी पड़ेगी। तनुजा की बात सुनकर सिधार्थ का चेहरा उतर गया, उसने बड़े प्यार से शिवानी के लिए मैगी बनाई थी, सिधार्थ बेसबरी से शिवानी का इंतिजार कर रहा था, पर अफसूस आज वो उसके अपार्टमेंट में ब्रेक्वस्ट के लिए नहीं आने वाली थी यहां दूसरी तरफ मैगी खाने के बाद अर्मान ने कहा, उसका टेस्ट इतना भी बुरा नहीं है, लेकिन ये शीना के हाथ की बनी मैगी जितनी टेस्टी नहीं है, तनुजा चलो ना विला वापस चले, वहाँ शीना तुमारे लिए बहुत अच्छा अच्छा खाना बना उसने तनुजा और अर्मान की बातों पर ध्यान नहीं दिया, तनुजा अर्मान से दुबारा लड़ाई नहीं करना चाहती थी, वो जानती थी कि अगर अर्मान और सिधार्थ एक जगा पर रहे, तो उन दोनों के बीच बहस के सिवा और कुछ नहीं होगा, इसलिए सिधार्थ ने शिवानी को ब्रेक्फस्ट की पिक्चर भीजी थी, जिसमें एक बॉल डेग, ओमलेट और दूद था, पिक्चर के नीचे सिधार्थ ने लिखा, ये ब्रेक्फस्ट अर्मान ने तनुजा के लिए बनाया है, ये सब देखकर तुमें नहीं लगता कि मैं तु पिक्चर को देखने के बाद, शिवानी के दिमाग में सिधार्थ के बनाये हुए पनीर टिक्का और ना जाने कितनी डिशिस की तस्वीरें घुमने लगी, वो जानती थी कि सिधार्थ अर्मान से कहीं गुना बहतर है, तब ही अचानक ये सब सूचते हुए उसने अपना सि ली गई, और यहां शिवानी तनुजा के जाने के बाद दुबारा सिधार्थ को अवाइड करने की नाकाम कोशिश करने लगी, वो हर बार दबे पाउं बड़े ध्यान से कूडा डस्ट बिन में फेकने के लिए अपने अपार्टमेंट से बाहर आती थी, ताकि उसकी मुला इस बार से पीट लगाए खड़ी थी, सिधार्थ उससे कुछी इंचेस की दूरी पर था, इस बार सिधार्थ शिवानी को इतनी आसानी से उससे दूर नहीं जाने दिना चाहता था, शिवानी इस बात से हैरान थी कि सिधार्थ को उसकी आने का पता कैसे चल गया, अचानक उसने हडबडाते हुए कहा, क्या तुमने मेरे अपार्टमेंट के असपास कैमरास लगाये हुए हैं, शिवानी इतनी केरफुल थी, लेकिन फिर भी न जाने कैसे सिधार्थ ने उससे पकड़ लिया था, नहीं मैं बस यहां बैठकर सारा वक्त बुक पढ़ रहा था, तब सब सुनकर शिवानी हैरान रह गई, रात के नौ बच चुके थे, सिधार्थ न जाने कब से अपार्टमेंट के बाहर बैठा, उसका इंतजार कर रहा था, सिधार्थ शिवानी से मिलने के लिए बहुत मेहनत कर रहा था, और एक शिवानी थी, जो उससे दूर भाग रही थी शिवानी तुम मुझे अवॉइट क्यों कर रही हो, सिधार्थ ने गुस्से से कहा, क्या तुम्हें लगता है तुम मुझे चुपकर रह सकती हो, अगले हफ्ते मिलन की नई फिल्म लॉंच होने वाली है, तुम्हें भी वहाँ प्रेसर रिलीज में आना पड़ेगा, आज शिवानी का इवेंट में जाने का बिल्कुल मन नहीं था, पर वो पहले ही कॉंट्राक्ट साइन कर चुकी थी, कॉंट्राक्ट की टर्म्स और कंडिशन्स के अकॉर्डिंग उसे फिल्म के सभी प्रोमोशनल इवेंट्स में पाट लेना था, ही मांचु भी चाहता था कि शि ज्यादा से ज्यादा लोग उसे नोटिस करेंगे, शिवानी के लिए इंडस्ट्री के लोगों के साथ घुलने मिलने का ये एक अच्छा चांस था, मेरा इवेंट अटिंट करने का बिल्कुल मन नहीं है, शिवानी को चुप देखकर सिधार्थ ने कहा, इसके बाद वो गह कुश्मन नहीं है, मुझे नहीं लगता कोई मुझे उस इवेंट में परिशान करेगा, शिवानी ने कहा, तुम भी ना बहुत बुद्धु हो, इतना कहकर सिधार्थ बड़े प्यार से शिवानी के गाल खीचने लगा, तुम्हें पता है प्रेस रिलीज के बाद महाँ पर कैसे करना है, वैसे भी पार्टी में तुमसे ज्यादा खत्रा मुझे और किस्से हो सकता है, इतना कहकर सिवानी ने अपना हाथ सिधार्थ के सीने पर रखा और उसे पीछे धगेलते हुए बोले, क्या तुम उत्से थोड़ा दूर नहीं रह सकते, ये सुनकर सिधार्थ शि अपार्टमेंट में तुम्हें जाने दूगा, लेकिन मैंने अभी थोड़ देर पहले ही जूसता पिया है, शिवानी ने कहा, शिवानी इस वक्त सिधार्थ से जूट बोल रही थी, कमॉन ये नया फ्लेवर है, तुम्हें बहुत पसंद आएगा, सिधार्थ ने मुस्कुर उसने जैसे ही जूस की बोतल पकड़ने के लिए अपने हाथ आगे बढ़ाए, तो सिधार्थ ने अपने हाथों से शिवानी को जूस पिलाते हुए कहा, रुको इसे मैं तुम्हें पिला दिता हूँ, नहीं, शिवानी जट से बोली, अगर शिवानी कुछ तेर और सिधार् ने कहा, क्या तुम अपने अपार्टमेंट में नहीं जाना चाहती, शायद तुम्हें मेरे साथ रहने का ज्यादा मन है, इतना कहकर सिधार्थ ने अपना सिर जुकाया और शिवानी के होटों के नजदीक आने लगा, अचानक शिवानी ने जल्दी से एक ही सांस में वो टेस्ट की मामले में सिधार्थ का कोई मुकाबला नहीं था, पर वेचारी शिवानी इतनी घबराई हुई थी कि उसने सारा जूस एक ही सांस में खत्म कर दिया था, यह देखकर सिधार्थ की आँखों में चमका गई, मुमनी मन मुस्कुरा रहा था, तब ही उसने धीमी का मिलेगा भी या नहीं, मेरी मानों तो तुम्हारे लिए यह डेटिंग की सही उम्र है, डेटिंग? यह सुनकर शिवानी हैरान रह गई, उसने कभी दुबारा डेटिंग करने के बारे में सूचा ही नहीं था, तब ही सिधार्थ नहीं आगे गहा, मैं मानता हूं तुम्हा अपनी जिन्दगी के बहुत से साल खराब किये हैं, लेकिन तुम आने वाले सालों को इस तरह उस रिलेशनशिप की वज़ह से बरबाद नहीं कर सकती? पता है, मैं अमेरिका में एक दादी मा से मिला था, उन्होंने मुझे बताया कि उन्हें अपनी जिन्दगी में सिर्फ एक ही बात का अफसोस है, वो जब यंग थी, तब उन्होंने किसी भी इंसान को बेफिक्र होकर बिना डरे डेट नहीं किया, उन्होंने अपने बीते हुए नाकाम रिलेशनशिप की वज़ह से किसी दूसरे लड़के को मौका ही नहीं दिया, उन्हें हमेशा दुनिया की प वो चुप चाप अपने अपार्टमेंट में चला गया, अपार्टमेंट का दर्वासा बंध होता देख, शिवानी कुछ तेर बहीं खड़ी, सिधार्ट की अपार्टमेंट की तरफ देखती रही, एक हाफ़ता गुजर चुका था, सरदी बढ़ने लगी थी, आज मिलन की नई फिल्म का प्रेस रेलीज था, मिलन की लास्ट फिल्म को रेलीज हुए पात साल हो चुके थे, जिस वज़ा से प्रेस मिलन की इस नई फिल्म की तरफ आसानी से अट्राक्ट हो गई थी, इवेंट में बहुत से रिपोर्टर्स आने वाले थे, शिवानी को भी सेलेक्ट की थी, वो ड्रेस बहुत ही ग्लामरस थी, हिमांचु सर इस ड्रेस के बारे में आपका क्या ख्याल है, स्टाइलिस्ट ने कहा, उस ड्रेस को देखने के बाद हिमांचु ने जट से कहा, तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया, शिवानी सिर्फ एक सिंगर है, वो कोई लेड अक्ट्रिस नहीं है, अगर शिवानी इस तरह की ग्लामरस ड्रेस पहनेगी, तो सब को यही लगेगा कि वो मीडिया का ध्यान अवंतिका से अठाकर अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की कोशिश कर रही है, मुझे लगता है शिवानी पर वो ब्लैक ड्रेस शिवानी को इस तरह परिशान देख, हिमांचु के सिर में दर्ध होने लगा, मुझे पता है तुम बहुत दिनों से अलग-अलग इवेंस में बिजी थी, तुम इस तरह आज की प्रेस रिलीज कैसे अटेंड कर पाओगी, तुम इस सब अच्छे से याद तो है ना, याद पोटर्स ज़रूर तुम से उस थीयटर की पिक्चर के बारे में पूछेंगे, जिसमें अमन तुम्हारे साथ था, ध्यान रहे तुम्हे उस बारे में ज्यादा कुछ नहीं कहना, हिमांचु ने शिवानी को समझाते हुए कहा, आखरी मोमेंट तक भी हिमांचु शिवानी क कि के स्टाफ के साथ होटेल के अंदर आ गई मुझे ऐसे ही टॉप फ्लोर पर पहुंची तो उसने देखा कि वहाँ हॉल में लगभग दस से भी ज्यादा लोग मौचूद है जो एक दूसरे से बातें कर रहे थे शिवानी उनमें से कुछ को जानती थी शिवानी को वहाँ देख विहान उसके पास ड्रिंक का एक ग्लास लेकर आ गया और बोला ये लो प्रेस रिलीज को शुरू हने में अभी बहुत वक्त है थैंक यू क्या फिल्म की में कास्ट यहां पहुंच चुकी है शिवानी ने कहा हाँ वो सब बहुत पहले ही यहां पहुंच चुके हैं सभी अपने अपने इंडिविज्वल इंटर्व्यू का नीचे रूम में इंतजार कर रहे हैं आरव भी? शिवानी ने कन्फ्यूज होते हुए कहा हाँ विहान ने कहा आरव फिल्म में ज्यादा बड़ा रोल प्ले नहीं कर रहा था लेकिन वो भी मेन कास्ट के साथ इंटर्व्यू रूम में पहुंच कया था इस बार मेडिया आरव को बहुत अटेंशन दे रही है इस प्रोमोशनल इवेंट को आरव अपने करियर को आगे बढ़ाने की एक सीढ़ी की तरह इस्तमाल कर रहा है विहान ने गहरी सांस लेते हुए कहा ऐसे यंग और गुड लोकिंग होने के अपने ही फायदेया तुम चाहो अपना स्टाइल बदल सकते हो मेरे वक्त में तो लुक्स को नहीं बलकि एक्टरिंग स्किल्स को ज्यादा इंपॉर्टेंज दी जाती थी शीवानी समझ रही थी कि विहान इस वक्त क्या कहने की कोशिश कर रहा है लेकिन उसने विहान की बातें सुन कर मुसकुराने के अलावा ज्याता कुछ नहीं किया। लगबग दस मिनट बाद आरव, अवंतिका और संभव के साथ टॉप आरव को बहुत दिनों बाद देख रही थी। आरव में पहले से बहुत बदलाव आ गया था। उसके छोटी-छोटी बाल और घनी दाणी थी। जिससे वो manly और mature लग रहा थ शिवानी ने आरव को पहले कभी इस तरह नहीं देखा था। अगर वो ये नहीं जानती कि अब आरव किसी अमीर लड़की के साथ relationship में है तो शायद उसे आरव बहुत charming और attractive लगता। लेकिन अब शिवानी सच जानती थी। इसलिए उसने आरव को देखते ही अपनी नजरे दूसरी तरफ खुमाली। इवेंट में बहुत बड़े-बड़े लोग आए थे। शिवानी सिर्फ एक singer थी। वो main lead का हिस्सा नहीं थी। जिस वजह से उसे सभी artists के साथ घुलने मिलने का मौका नहीं मिला। वैसे भी इवेंट में आए ज्यादतर लोग उसे नहीं जानत था। विहान सब के साथ बातें करने में बिजी था। और दूसरी तरफ शिवानी अकेले drink का glass हाथ में पकड़े एक कोने में खड़ी थी। कोई उसके पास उसे greet करने तक नहीं आया था। तबी अचानक अवंतिका संभाव के साथ शिवानी के पास आकर बोली। कहकर शिवानी ने excited होते हुए संभाव से हाथ मिलाया। संभाव एक सुपर स्टार था। उसने बहुत बड़े-बड़े awards जीते थे। वहां हौल में बहुत से लोग उससे मिलने के लिए बेताब थे। शिवानी को यकीन नहीं हो रहा था कि अवंतिका संभाव को उससे मिल लेकिन मानना पड़ेगा तुमने अपनी कामिलियत और हार्ड वर्क से सबका दिल जीत लिया। संभाव ने आगे कहा। थांक यू। शिवानी मुस्कुराते हुए बोली। शिवानी का दिल बैठ कया। उसने कई बार सपनों में आरव के साथ खुद को काम करते हुए इमाजिन किया था। आरव उसका एक्स बॉइफरिंट था लेकिन आज शिवानी को लग रहा था कि वो आरव कुछ जानती ही ना हो। शिवानी ने जैसा सोचा था आरव से मिलने के बाद उसे वैसा कुछ फील नहीं हुआ। क्या तुम दोनों एक दूसरे को पहले से जानते हो। संभव ने कहा। हाँ देरादुन में एक कॉंसर्ट के दौरान हम दोनों बैक्स्टेज पर मिले थे। लेकिन हमें बात करने का मौका ही नहीं मिला। शिवानी तुमारी आ नंबर मांग लिया था जिसकी वज़ा से शिवानी उसे ना नहीं कह पाई। शिवानी का नंबर लेने के बाद आरव ने उसे मिस्ट कॉल की ताकि शिवानी के पास भी उसका नंबर पहुँच जाए। हम दोनों सिंगर्स हैं ओ सकता है फ्यूचर में हमें एक दूसरे के सा साथ काम करने का मौका मिलेगा। माना मैं आक्टर बन गया हूँ लेकिन मैंने सिंगिंग करना छोड़ा थोड़ी है। मैं इस साल एक नई आल्बम रिलीज करने के बारे में सोच रहा हूँ। इसके साथ ही मेरी कंपनी में भी एक अच्छी फीमिल सिंगर की तलाश है जो मे अरव ने कहा। शिवानी शैट्म कुछ ज्यादा ही सोच रही हो, वक्त का कुछ नहीं पता, हो सकता है तुम्हें आरव के साथ गाने का मौका मिल जाए। अवंतिका ने कहा। अवंतिका वहां खड़ी आरव और शिवानी की बातें सुन रही थी, तब युसने शिवानी को होसला देते हुए आगे कहा मिलन सर कह रहे थे कि तो माने वाले वक्त में बहुत बड़ी स्टार बनोगी अवंतिका की बात सुनकर शिवानी हैरान रह गई उसने सोचा भी नहीं था कि मिलन जैसा बड़ा डारेक्टर उसे ऐसा कॉंप्लिमेंट देगा यहां दूसरी तरफ सिधार्थ जैसे ही हॉल के अंदर आया तो उसकी नजर शिवानी पर पड़ी उसने देखा कि शिवानी इस वक्त फिल्म की मेन कास्ट के साथ खड़ी हुई बातें कर रही है आज शिवानी ने एक बहुत ही खुबसूरत ब्लाक ड्रेस पहनी थी जिसमें वो बेहत एलिगन्ट लग रही थी उसके लंबे घनी बाल खुले हुए थे शिवानी अकसर खुले बालों में बहुत संदर लगती थी वो आरव के बगल में खड़ी थी आज आरव ने भी ब्लाक सूट पहना था जिसके वज़ा से वो दोनों किसी परफेक्ट कपल की तरह लग रहे थे सिधार्थ आरव का पूरा चेहरा नहीं देख पा रहा था लेकिन उसे इतना तो पता था कि आरव बात करते हुए शिवानी की तरफ देखकर मुस्कुरा रहा है ये सब देखने के बाद सिधार्थ को बहुत कुस्सा रहा था उसे अब थोड़ा अनकमफर्टिबल फील होने लगा था वो लंबे-लंबे कदम रखता हुआ अवन्तिका के पास आया और बड़े ही प्यार से बुला हाई अवन्तिका? सिधार्थ को देखकर अवन्तिका थोड़ी हैरान रह गई ऐसा नहीं था कि वो पहली बार उससे मिल रही है लेकिन इस पार सिधार्थ ने उससे बड़े प्यार से बुलाया था सेट पर तो अकसर अवन्तिका को सिधार्थ बिल्कुल अर्मान की तरह अकडू लगता था वो कभी अवन्तिका से प्यार से बात नहीं करता था तुम लोग किस बारे में बात कर रहे हो? सिधार्थ ने आगे कहा ये कहते हुए सिधार्थ शिवानी को देखने लगा अचानक उसका दिल जोरों से धड़कने लगा कुछ सेकंड्स तक शिवानी के खुबसूरत चहरे को देखने के बाद सिधार्थ ने अपनी नजरें घुमा ली वैसे भी आज इवेंट में बहुत से लोग आए थे सिधार्थ का इस तरह शिवानी को देखना ठीक नहीं होगा हो सकता है इससे लोग उन दोनों के बारे में बातें बनाने लगें सिधार्थ को अपनी रेपिटेशन से ज्यादा शिवानी की रेपिटेशन की फिक्र थी आरव ने अभी अभी शिवानी का नमबर लिया है वो इस साल नई म्यूसिक आलबम रिलीज करने जा रहा है हो सकता है कि वो शिवानी को अपने साथ कॉलाबरेट करने को कह दे अवंतिका ने मुस्कुराते हुए कहा अच्छा तो ये बात है इतना कहकर सिधार्थ आरव को घूर्टे हुए देखने लगा अगर मैं आरव की जगा होता तो कभी शिवानी को अपने साथ कुलाबरेट करने को नहीं कहता। सिध्धार्थ ने बेरुखी से कहा। ये लड़का भी ना कुछ भी अच्छा नहीं कह सकता। शिवानी मन ही मन बढ़बढाई। वो जानती थी कि सिध्धार्थ अब कुछ देर के लिए ऐसी ही बातें करने वाला है। सिध्धार्थ की बात सुनकर संभवने हैरान होते हुए कहा। तुम ऐसा क्यों कह रहे हो। शिवानी तो बहुत अच्छी सिंगर है। तब ही सिध्धार्थ हंसते हुए बोला। अब एक अबेलेटी बेस्ट सिंगर और आइडियल सिंगर में फरक तो होगा ही। इन दोनों को एक साथ गाते हुए बहुत प्रॉप्लम होगी। पर एक्जेंपल हो सकता है कि आरव शिवानी के हाई नोट्स को मैच ना कर पाए। सिध्धार्थ की बात सुनने के बाद वहां खड़े सब लोग चुप पड़ गए। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि सिध्धार्थ ऐसा कुछ कहेगा। अब संभव जो कि वहां सबसे सीनियर था उसे सिध्धार्थ से सवाल करने पर अफसूस हो रहा था। माना वहां मौजूद सब लोग सिध्धार्थ की बात से सहमत थे लेकिन किसी में भी आरव से ये कहने की हिम्मत नहीं थी। अवंतिका भी इस वक्त बहुत हैरान थी। क्या ये सच मुझ तनोजा काई भाई है। अवंतिका मन ही मन बढ़ बढ़ाई। यहां दूसरी तरफ शिवानी को तो सिध्धार्थ की ऐसी बातें सुनने की आदत पड़ गई थी। इस तरह सब के सामने अपना मजाक बनता देख कर अचानक आरव के चेहरे के एक्सप्रेशन बदल गए। सद्धार्थ की बातों से साफ बता चल रहा था कि वो आरव को एक आईडियल सिंगर और शिवानी को अबेलेटी बेस्ट सिंगर मानता है। माना आरव ने फॉरण कंट्रीज में बहुत नाम खमाया था। उसे अपनी सिंगिंग के लिए बहुत सारे अवार्ड भी मिल चुके थे। लेकिन लोगों के लिए वो एक आईडियल सिंगर से ज्यादा कुछ नहीं था। बहां का माहौल थोड़ा टेंस होता जा रहा था। इसलिए शिवानी ने कहा। मुझे नहीं लगता कि सिंगर्ज में भी आईडियल और अबेलिटी बेस्ट सिंगर्ज जैसा कुछ होता है। आरफ को बहुत से अवार्ड मिले हैं। पिछले दो सालों से वो टॉप थृ सिंगर्ज की लिस्ट में भी रहा है। इसका मतलब वो एक अबेलेटी बेस्ट सिंगर है। संभव तुम अवन्तिका के साथ स्टेज पर जाओ। अवन्तिका ने हाई हील्स पहनी है। तुम दोनों की हाइट भी अच्छी माच हो रही है। अवन्तिका के लिए स्टेज पर नहीं चल पाएगी। इसलिए तुम्हें उसका हाथ पकड़ कर उसे सपोर्ट करना होगा। मिलन ने जट से कहा। ठीक है संभव ने मुस्कुराते हुए कहा। तब ही अचानक आरव ने कहा। सिध्धार्ट की बात सुनकर मिलन ने हां में अपना सिर हिलाते हुए कहा। ओके मैं रिटिका से इस बारे में बात कर लेता हूँ। इतना कहकार आरव ने धीमी आवाज में शिवानी से कहा। प्लीज मुझे फेस्बुक पर आट कर लो। इसके बाद वो वहां से चला गया। सिध्धार्ट तुम मेरे साथ चलो। मिलन सिध्धार्ट को घूरते हुए देख रहा था। सिध्धार्ट भी बिना कुछ कहे मिलन के पीछे-पीछे चलने लगा। रास्ते मेरे मिलन ने सिध्धार्ट की तरफ देखा और फिर अपने जिर पर हाथ फेड़ते हुए कहा। सिध्धार्ट क्या तुम आरव से इस तरह जगरना बन नहीं कर सकते। तुम्हें पता है न वो कितना पॉपिलर है। वो तो शुकर है कि संभव ने सिचुएशन को संभाल लिया। यहां इवेंट में बहुत से लोग आए हैं। मैं कोई तमाशा नहीं चाहता। तुम प्लीज ऐसी कोई हरकत मत करना जिस सिफ फ्यूचर में तुम्हें परिशानियों का सामना करना पड़े। ठीक है वैसे तो मैंने सिर्फ सची कहा था। रिपोर्टर सुमसे फिल्म के आक्टर्स और आक्टर्स के बारे में तरह तरह के सवाल पूछेंगे। सिधार्ट मैं सब तुम्हारे भले के लिए कह रहा हूँ अगर तुम मीडिया के सामने आरव को क्रिटिसाइज करोगे तो उसके फैंस सुम्हें नहीं छोड़ेंगे। तुम तो जानते ही हो यहां मौझूद सभी आरव की फैंस फालोइंग सबसे ज्यादा है। आरव के फैंस उसके लिए पागल हैं। हाँ मुझे सब पता है तुम खामखाई परिशान हो रहे हो मैं उसे कुछ नहीं करूँगा। सिधार्ट ने नाखुश होते हुए कहा। यहां दूसरी तरफ शिवानी स्टेट पर जाने की तयारी कर रही थी। कि तब ही उसे दो अलग-अलग लोगों के मेसेजज़ आए। आरव की फेस्बुक रिक्वेस्ट अकसेप्ट मत करना। उससे थोड़ी दूरी बना कर रखो। वो अच्छा लड़का नहीं है। तो मैं याद हना कि उसने मेरी बहन को किस तरह परिशान किया था। सिध्धार्ट ने लिखा। दूसरा मेसेज आरव का था। मेरा इंतिजार करना, मैं सही मौका देखकर तुमसे मिलूँगा। मुझे तुम्हारे साथ बहुत सी बातें करनी है। आरव ने लिखा। उन दोनों के मेसेज़ेस पढ़ने के बाद शिवानी थोड़ी परिशान हो गई। उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो किसकी बात माने। इवेंट स्टार्ट होने के बाद शिवानी वेहान के साथ हाथों में हाथ डाले स्टेज पर चली गई। प्रेस का में टागेट फिल्म के लीडिंग स्टार्ज थे। रिपोर्टर्ज में कास्ट से सवाल पूछने के लिए बेताब थे। लेकिन शिवानी और वेहान को भी स्टेज पर जाकर रिपोर्टर्ज के कुछ सवालों का जवाब दीना था। शिवानी को स्टेज पर आता देख, एक रिपोर्टर ने उससे सवाल करते हुए कहा, मैं शिवानी आप इंडस्री में अभी नई हो, क्या आपको इतने बड़े-बड़े आर्टिस्ट के साथ काम करके प्रेशर फील होता है? रिपोर्टर का सवाल सुनकर शिवानी ने अपना सिर्फ हां में हिलाते हुए कहा, आपकोर्स, मुझे इतने बड़े-बड़े एक्सपीरियंस्ट आर्टिस्ट के साथ काम करके थोड़ा प्रेशर फील होता है, पर थैंक्फुली मैं एक सिंगर हूँ, जिस वज़ा से मुझे आक्टिंग जैसा मुश्किल काम नहीं करना जैसे ही सिध्धार्ट स्टेज पर आया, तो एक रिपोर्टर ने उससे सवाल करते हुए पूछा, मिस्टर सिध्धार्ट आप तो दिखने में बहुत से मेल आक्टर से भी ज्यादा हैंसम हो, क्या आपने कभी आक्टिंग करने के बारे में नहीं सोचा? Not interested सुनकर सिध्धार्ट ने कहा, इस बारे में मैं भी शूर नहीं हूँ, मेरी कंपनी ने हाली में एक नए CEO को हायर किया है, अगर कंपनी को मेरी जरूरत पड़ी, तो फ्यूचर में मैं उनके लिए फिल्म जरूर डारेक्ट करूँगा, इसके बाद माहौल को थोड़ा interesting और enjoyable बनाने के लिए सबी आर्टिस्ट को चित्स पर लिखी हुई fans के demands को पूरा करना था, सबी आर्टिस्ट एक एक करके box में से चित्स उठा रहे थे, कुछ देर बाद आरव ने भी box में से एक चित निकाली, उस चित्ट पर लिखा था कि किसी female artist के साथ paper dance करना है, म्यूसिक बंध होते ही वो पेपर फोल्ड होता जाएगा जिससे मेडिया वाले दोनों आर्टिस्ट के बीच की केमिस्ट्री देख पाएंगे जैसे ही होस्त ने पेपर डांस गेम का नाम अनाउंस किया तो भाँ खड़े सभी लोग एक दूसरे की तरफ देखने लगे सब लोग इस इंतिजार में थे कि आखिर आरव अपने साथ डांस करने के लिए स्टेज पर किस लड़की को बुलाने वाला है पता नहीं मिस्टर आरव किसको अपने साथ स्टेज पर डांस करने के लिए बुलाएंगे वैसे एक बात तो माननी पड़ेगी यहाँ पर सभी फीमेल आर्टिस्ट बहुत ही खुबसूरत है होस्ट ने कहा यह सुनकर आरव ने मुस्कुराते हुए कहा हितनी सारी खुबसूरत लेडिज में से किसी एक को चुनना बहुत ही मुश्किल है आपके साथ जिस लड़की को डांस करने का मौका मिलेगा वो बहुत ही लखी होगी होस्ट ने मुस्कुराते हुए कहा इसके बाद आरव वहां खड़ी सभी फीमिल आर्टिस्ट की तरफ देखने लगा और फिर कुछ देर सूचने के बाद बुला मैं शिवानी को अपने साथ स्टेज पर डांस करने के लिए बुलाना चाता हूँ शिवानी को बिलकुल भी उम्मीद नहीं थी कि आरव डांस के लिए उसे स्टेज पर बुलाएगा इस से पहले कि वो कुछ कह पाती सभी मीडिया रेपोर्टर्स की नजरें और कैमराज शिवानी पर थे अचानक शिवानी की नजर वहाँ खड़े सिधार्थ पर पड़ी सिधार्थ इस वक्त शिवानी को घूर कर देख रहा था उसके चेहरे के एक्स्प्रेशन्स कुछ ठीक नहीं थे वैसे मिस्टर आरव क्या मैं पूछ सकता हूँ कि आपने शिवानी को ही क्यों चुना क्या आपको लगता है कि मिस्वानी यहां मौझूद सभी फीमिल आर्टिस्ट्स में से सबसे ज्यादा खुबसूरत है होस्ट नहीं हंसते हुए पूछा नहीं क्या तुम चाते हो कि मैं यहां मौझूद सभी खुबसूरत लेडिस को ओफेंड कर दूँ आरव ने कहा इसके बाद वो सब को समझाते हुए आगे बोला यहां पर शिवानी और मैं एक ही एज ग्रूप के हैं शायद हम दोनों की केमिस्ट्री एक साथ अच्छी लगेगी वैसे भी बाकी सबी फीमेल आर्टिस्ट्स मेरे लिए मेरी बड़ी बहन जैसी है शायद मेरे साथ डांस करके उन्हें इतना कमफर्टेबल फील ना हो इसका मतलब ये हुआ कि शिवानी को आपके साथ डांस करके कमफर्टेबल फील होगा होस्त ने मजा किया अंदाज में कहा ये तो गेम के दोरा नहीं पता चलेगा आरव ने कहा आरव की बात खत्म होते ही उसके फैंस ने हूटिंग करना शुरू कर दिया सभी जोरो शोरों से आरव का नाम लेती हुए तालियां बजा रहे थे ये देखकर होस्त ने कहा लगता है आरव के फैंस कुछ ज्यादा ही एक्साइटेड है मैं शिवानी क्या आप स्टेज पर आकर आरव के साथ डांस करेंगी शिवानी को कुछ समझ नहीं आ रहा था वो इतने सारे रिपोर्टर्स की सामने ना कहकर आरव की इंसल्ट नहीं करना चाहती थी लेकिन उसका आरव के साथ डांस करने का बिलकुल भी मन नहीं था तब ये उसने बात को संभालते हुए मजाक्या अंदाज में कहा क्यों नहीं आरव जैसे फेमस आर्टिस्ट के साथ कौन डांस नहीं करना चाहेगा वो सभी लड़कियों का क्रश है लड़कियां उनके साथ सेल्फी लेने के लिए भी तरस्ती हैं और यहां आरव मुझे खुद उनके साथ डांस करने के लिए स्टेज पर बुला रहे है लेकिन मुझे डर है कि कहीं आरव की फीमिल फैंस मुझसे जैलसी पील ना करें होस्ट भी शिवानी की बात से सहमत था उसने अपना सिर हां में हिलाते हुए कहा अगर आप स्टेज पर नहीं आना चाती तो यह सुनकर आरव ने अपना माइक्रोफोन निकाला और शिवानी के पास जाकर धीमी आवाज में कहा शिवानी अगर तुमने मेरे साथ डांस करने से इंकार कर दिया तो मैं किस के साथ डांस करूँगा मुझे नहीं लगता कि मैं या किसी और के साथ डांस कर पाऊँगा सभी मुझसे उमर में बहुत बड़ी है तब ही रितिका ने हसते हुए कहा प्लीज हाँ मिडल एज लेडिस को बिलकुल मत चुनना मुझे नहीं लगता कि मैं उस पेपर पर डांस कर पाऊँगी रितिका भी मिलन की फिल्म की तीसरी फीमेल लीड अक्ट्रेस थी अचानक शिवानी ने जूटी हसी हसते हुए कहा मुझे पेपर पर डांस करना नहीं आता मैंने कभी ऐसा कोई गेम नहीं खेला मैं स्टेज पर गिर गई तो सब लोग मुझे पर हसेंगे ये सब सुनकर आरफ कनफ्यूज होता हुआ शिवानी की तरफ देख रहा था बिचारा आरफ अब बुरी तरह फंस चुका था अगर शिवानी ने उसे ना कह दिया तो वो किसके साथ डांस करेगा तब ही सिद्धार्थ जो की स्टेज के कौनर पर खड़ा था उन दोनों को ही देख रहा था जट से बुला अब जब सब लेडीज इतना डर रही है तो मुझे लगता है कि हम दोनों को ही साथ में डांस करना पड़ेगा सिद्धार्थ की बात सुनकर वहाँ खड़े सभी लोग हैरान रह गए लेकिन गेम के रूल्स के अकॉर्डिंग आरव को किसी फीमेल आर्टिस्ट के इससे पहले की होस्ट अपनी बात खत्म कर पाता सिद्धार्थ ने कहा हाँ मैं जानता हूँ लेकिन अगर तो यंग और हैंसम लड़के इस पेपर पर डांस करेंगे तो फैंस के लिए देखना बहुत ही एक्साइटिंग होगा क्या आप सब लोग हम दोनों के बेच की केमिस्ट्री नहीं देखना चाते सिद्धार्थ ने ओडियंस से कहा सिद्धार्थ की बात सुनने के बाद वहां खड़े सभी फैंस जोर-जोर से चिल्लाने लगे माना बहुत से लोग सिद्धार्थ का नाम तक नहीं जानते थे लेकिन वो जैसे ही आरव के पासा कर खड़ा हुआ तो आरव की आधी से ज्यादा फीमिल फैंस उसे देख कर हैरान रह गई सिद्धार्थ इतना हैंसम और अट्राक्टिव था कि लड़कियां उससे अपनी नजरें हटा ही नहीं पाई आरव के फैंस ने जोर-जोर से उन दोनों का नाम पुकारना शुरू कर दिया फैंस के शोर से साफ पता चल रहा था कि वो आरव और सिद्धार्थ को एक साथ डांस करते देखना चाते हैं ये देखकर होस्त ने मुस्कुराते हुए कहा मिस्टर आरव देखे तो ज़रा आपके फैंस आपको सिद्धार्थ के साथ डांस करते हुए देखने के लिए कितने एक्साइटेड है आरव के पास अब और कोई दूसरा रास्ता नहीं बचा था वो तो शिवानी के साथ स्टेज पर डांस करना चाता था पता नहीं सिधार्थ कहां से बीच में आ गया तबी आरव की नजर सिधार्थ पर पड़ी उसने देखा कि आज पहली बार सिधार्थ उसे देखकर मुझगुरा रहा है क्या बात है तुमारे फैंसों को ज्यादे ही एक्साइटेड लग रहे है सिधार्थ नी आरव से कहा तबी आरव मन ही मन बढ़बढाया रचाने सिद्धार्थ को मेरे साथ डांस करके क्या मिलेगा पता नहीं उसने डांस करने के लिए वालोंटियर क्यों किया हम दोनों के बीच तो अकसर बहस होती रहती है तो फिर वो ये सब क्यों कर रहा है आराव ये सब सूची रहा था कि तब ही वो अपना सिर नामे हिलाते हुए धीमी आवाज में बड़बडाया कहिए सिद्धार्थ के कोई चाल तो नहीं है नहीं ऐसा नहीं हो सकता चाहे सिद्धार्थ कितना भी स्ट्रॉंग क्यों ना हो पर वो स्टेज पर मेरे साथ कोई बत्तमीज ही नहीं कर पाएगा मेरी फैन फॉलोइंग बहुत स्ट्रॉंग है सिद्धार्थ इन सब के सामने मेरे साथ कुछ नहीं कर पाएगा ऐसे भी मिलन ने उसे पहले ही सब समझा दिया होगा ये सब सोचने के बाद आरव ने एक गहरी सांस ली उसे अब थोड़ा रिलाक्स पील हो रहा था आरव को बस एक बात का अफसोस था कि अब वो शिवानी के साथ दांस करते होए उसे हग नहीं कर पाएगा डांस करने के बहाने वो शिवानी के नस्दी काना चाहता था थोड़ी तेर बाद पेपर डांस गेम भी शुरू हो गया सद्धार्थ और आरव को एक पेपर पर तब तक डांस करना था जब तक वो पेपर फोल्ड होकर छोटा ना हो जाए इस गेम में बैलंसिंग ज्यादा जरूरी होती है जैसे जैसे गाना बदलता जाएगा वैसे वैसे पेपर और छोटा होता जाएगा फैन्स को आरव और सिधार्थ को डांस करते देख बहुत अच्छा लग रहा था सभी उन दोनों के डांस को देख कर एक दूसरे से बातें करते हुए हस रहे थे जैसे ही अगला गाना शुरू हुआ तो आरव और सिधार्थ ने डांस करना शुरू कर दिया गाना बंद होते ही सभी फैन्स आरव और सिधार्थ के लिए हूटिंग करने लगे कुछ देर बाद वो दोनों इतना करीब आ गए कि उन्हें एक दूसरे को हक करके डांस करना पड़ा एक तरफ सिधार्थ इतना हैंसम था तो वहीं दूसरी तरफ आरव की परसनालटी भी कुछ कम नहीं थी यहां शिवानी चुप-चाप खड़ी उन दोनों को डांस करती हुए देख रही थी उसे यकीन नहीं हो रहा था कि इस वक्त स्टेज पर सिधार्थ आरव के साथ डांस कर रहा था लेकिन वो खुश थी क्योंकि सिधार्थ ने खुद से वॉलन्टीर करके उसे आरव के साथ डांस करने से बचा लिया था शिवानी जानती थी कि सिधार्थ आरव को बिल्कुल पसंद नहीं करता वो कभी उसे आरव के नस्दीक नहीं जाने देगा गेम खत्म होने के बाद रिपोर्टर्स सिधार्थ और आरव से सवाल पूछने लगे सो मिस्टर सिधार्थ आरव को हग करके आपको कैसा फील हो रहा है बहां भीड में खड़े एक रिपोर्टर ने पूछा शायद मैं किसी लड़की को हग करना ज्यादा पसंद करूँगा सिधार्थ ने मुस्कुराते हुए कहा सिधार्थ तुम बहुत हैंसम हो क्या मैं तुम्हें हग कर सकती हूँ आरव की एक फीमिल फैन चिलाते हुए बोली अच्छा तो मिस्टर आरव आपको सिधार्थ के साथ डांस करके कैसा लगा रिपोर्टर ने पूछा मैं भी किसी लड़की के साथ डांस करना ज्यादा पसंद करूँगा आरव ने मुस्कुराते हुए कहा आरव की बात सुनकर होस्ट हसते हुए बोला इसका मतलब लड़कियों के पास अब भी चांस है सभी आर्टिस्ट्स ने चिट पर लिखी फैन्स की डिमांड को एके करके पूरा किया ओल्मोस्ट जितने भी आर्टिस्ट्स स्टेज पर मौजूद थे सबने इस गेम में पार्टिसपेट किया था शिवानी की किसमत अच्छी थी कि उसे दुबारा ऐसी किसी सिचुएशन का सामना नहीं करना पड़ा लॉंच के बाद कुछ आर्टिस्ट्स को रिपोर्टर्स के साथ इंडिविजुल इंटर्व्यू के लिए अपने अपने रूम्स में जाना था सभी आर्टिस्ट्स एकठा होकर लिफ्ट की तरफ जा रहे थे शिवानी भी उन सब के पीछे ही चल रही थी वो जैसे ही लिफ्ट के पास पहुँची तो उसने देखा कि आरव और संभव पहले ही दूसरे आर्टिस्ट्स के साथ लिफ्ट में खड़े हुए है तब ही अचानक आरव ने अपने हाथ से लिफ्ट का दर्वासा पकड़ते हुए शिवानी से कहा शिवानी अंदर आ जाओ इस हो के मैं दूसरी लिफ्ट से आ जाओंगी यहाँ पर पहले ही बहुत भीड़ है शिवानी ने कहा अरे शिवानी तुम खामखा परिशान हो रही हो यहाँ अब भी तुम्हारे लिए जगा खाली है आरव ने बड़े प्यार से कहा आरव की बात सुनकर शिवानी ने नोटिस किया कि वहाँ लिफ्ट में बहुत से सीनियर आर्टिस्ट उन दोनों को ही देख रहे हैं अब शिवानी के पास आरव के साथ लिफ्ट में जाने के अलावा कोई रास्ता नहीं था शिवानी के अंदर आते ही आरव ने जट से लिफ्ट का क्लोज बटन दबा दिया तब ही अचानक एक लड़के ने आरव को रोकते हुए कहा मेरे लिए रुको उस हैंसम लड़के ने इस वक्त ग्रे सूट पहना था जिसमें वो बेहद अट्राक्टिव लग रहा था दरवासा बंध होने से पहले ही सिध्धार्थ जल्दी से लिफ्ट के अंदर आ गया और शिवानी के पास आकर खड़ा हो गया वह लिफ्ट में इतनी भीर थी कि शिवानी और सिध्धार्थ को एक दूसरे के बहुत नजदीक खड़ा होना पड़ा शिवानी और सिध्धार्थ इस वक्त फेस टू फेस खड़ी थे जिस वजह से शिवानी का सिर सिध्धार्थ के सीने के बहुत करीब था वो सिधार्थ की सांसों को फील कर पा रही थी ये पहली बार नहीं था जब सिधार्थ उसके इतना करीब था अचानक शिवानी को थोड़ा awkward फील होने लगा इस वक्त शिवानी को उस दिन लिफ्ट में सिधार्थ और उसके बीच जो कुछ भी हुआ वो सब याद आने लगा इससे पहले भी एक बार जब वो लिफ्ट में थे तो सिधार्थ के पसीने से उसके सारे कपड़े भीग गए थे शिवानी नहीं चाहती थी कि वो ऐसी किसी सिचुएशन में दुबारा फसे सिधार्थ और शिवानी को इतना नजदीक देख तो उसे बहुत कुस्सा आ गया इस वक्त आरव शिवानी की नेक लाइन की तरफ देख रहा था वो चुपचाप शिवानी के खुबसूरा चेहरे और उसकी कॉलर बोन को देखकर मुस्कुरा रहा था शिवानी की ड्रेस का गला थोड़ा डीप था सिद्धार्ट नहीं चाता था कि कोई भी शिवानी को बुरी नज़र से देखे इसलिए वो जैसे दैसे उन दोनों की बीच में चाकर खड़ा हो गया इसके बाद सिद्धार्ट ने अवंतिका से कहा अवंतिका तुम्हारा इंटर्व्यू कब खत्म होगा? अवंतिका भी वहीं लिफ्ट में एक कॉर्णर में खड़ी थी मेरे हिसाब से इंटर्व्यू आदे घंटे तक चलेगा? वैसे तुम ये क्यों पूछ रहे हो? अवंतिका ने कहा वो मुझे तुमसे तुमारे रोल के बारे में कुछ इंपोर्टन बात करनी है सिध्धार्थ ने लापरवाही से कहा क्या मुझे भी अवंतिका के साथ आना होगा? सिध्धार्थ की बात सुनकर संभव जड़ से बोला आफ्टर ओल संभव फिल्म में लीड आक्टर का रोल प्ले कर रहा था वो अपने काम को लेकर हमेशा सीरियस रहता था नए इसकी कोई ज़रुत नहीं है सिध्धार्थ ने बिना सोचे समझे कहा तभी कुछ जेकिंद्स बाद उसे रियलाईज हुआ कि शायद उसके इस जवाब से संभव को थोड़ा इंबरेस्ट फील हुआ होगा इसलिए उसने आगे कहा ऐसे सच कहूं तो मुझे सुंदर लड़कियों से बात करना ज्यादा पसंद है ये सुनकर लिफ्ट में खड़े सभी आर्टिस्ट संसने लगे उन्हें अच्छी तरह पता था कि सिध्धार्थ इस वक्त मजाग कर रहा है सिध्धार्थ की बात सुनकर शिवानी हैरान होते हुए उसकी दरफ देख रही थी सिध्धार्थ बोलते वक्त दूसरे लोगों की फीलिंग्स के बारे में कबी नहीं सोचता था लेकिन आज लग रहा था जैसे उसे संभव की फीलिंग्स की परवा है वैसे भी संभव एक अवार्ड विनिंग आक्टर था उसकी आक्टिंग स्किल्स और केपिबिलिटीज का कोई मुकाबला नहीं कर सकता था सदार्थ अपनी बातों से सबका दिल जीतना बहुत अच्छी से जानता था वो जानता था कि उसे कब क्या कहना है जैसे ही लिफ्ट का दर्वासा खुला तो सभी आर्टिस्ट्स अपने अपने रूम की तरफ चले गए रिपोर्टर्स अभी इंटर्व्यू लेने के लिए वहाँ नहीं पहुँचे थे यहाँ हाई हील्स पहनने की वज़ा से शिवानी के पैर बहुत दर्द कर रहे थे तो आर्व के साथ डांस करने से मना नहीं करना चाहिए था रमन ने उदास होते हुए कहा हैडलाइन में आने का ये आपके पास एक अच्छा मौका था आपको इस तरह के एक्स्पोजर की जरूरत है इस तरह आप सबकी नजरों में आ सकती थी लेकिन मुझे डर था कि कहीं आरव की फीमेल फैंस मुझसे नाराज ना हो जाए शिवानी ने कहा शायद आप सही कह रहे हो आरव के फैंस उसके लिए पागल है पता नहीं वो कब क्या कर दें इतना कहकर रमन ने इस बारे में आके कोई बात नहीं की यहाँ दूसरे रूम में अंजली ने आरव से कहा मैं देख रही हूं कि आज आप शिवानी से कुझ ज्यादा ही प्यार से बात कर रहे हो आप उसे कुझ ज्यादा ही अटेंशन दे रहे हो आरव इस वक्त अपने फोन में बिजी था अंजली की बात सुनकर उसने लापरवाही से कहा So what? क्या आप किसी फीमेल आर्टिस्ते बात करने के लिए भी मुझे तुम्हारी पर्मिशन लेनी होगी? ये सुनकर अंजली आरव को घूरते हुए बोली ऐसी बात नहीं है मेरे साथ-साथ यहां मौझूद सब लोग देख पा रहे हैं कि आप शिवानी को कुछ ज़्यादा ही इंपोर्टन्स दे रहे हैं ये सुनकर आरव ने अंजली की तरफ देखते हुए कहा आज नहीं फिल्म की प्रेस रिलीज में लोगों के पास देखने के लिए कुछ नया और इंट्रेस्टिंग होना ही चाहिए कल के हेडलाइन में छापने के लिए निउस रिपोर्टर्स के पास कोई अच्छी सी निउस तो होनी चाहिए न मैं बस हेडलाइन्स में आने के कोशिश कर रहा हूँ क्या सच में? लेकिन आरव सर मुझे तो ऐसा नहीं लगता अभी थोड़ी देर पहले लिफ्ट में जो इससे पहले कि अंजली अपनी बात खत्म कर पाती आरव ने अपना फोन टेबल पर रखा और फिर वो अपनी चेर्स उठकर अंजली को घूरते हुए बोला अगर मैंने प्रोड़क्शन टीम के किसी मेंबर का इंतिजार करते हुए शिवानी के लिए लिफ्ट का दरवाजा खोल भी दिया तो इसका मतलब यह नहीं कि मैं उसे पसंद करता हूँ तो वाँ अकेली खड़ी थी अगर मैं उसके सामने दरवाजा बंद कर देता तो नजाने सभी आर्टिस्ट्स मेरे बारे में क्या सोच थे अचानक अंजली का उदास चेहरा देख आरव ने आगे कहा शिवानी सिर्फ एक छोटी मोटी सिंगर है तो मुसे लेकर खामखा परेशान हो रही हो तुमें चिंता करने की कोई जरुवत नहीं है लेकिन अगर मैंने दुबारा ऐसा कुछ होते देखा तो मैं मैम से कहकर आपको रिप्लेस करवा दूँगी अंजली ने कहा ये सुनकर आरव आगे बोला अच्छा तुमारी वज़े से बैंगलोर में मेरी तनुजा से लड़ाई हो गई थी सबको लगता था कि मैं उसे जान बूज कर परिशान कर रहा था अब तुम्हें सिधार्थ की नजरों में भी खटकने लगा हूँ तुम्हें पता है सिधार्थ राइजन शाइन वेंचर का मेजर शेयर होल्डर है और तो और वो अर्मान का ब्रदर अनलो भी है वहां बैंगलोर में जो कुछ भी हुआ मुझे हर बार उसके लिए सिधार्थ और प्रड़क्शन टीम से माफी मागनी पड़ती है माना आप मैं पॉपिलर हूँ लेकिन अब भी सब यही समझते हैं कि मैं अपनी पावर और अथोरिटी का शो आफ करता हूँ अगर मैं खुद को बदलने की कोशिश कर रहा हूँ तो इसमें बुरा ही क्या है आरव की बात सुनकर अंजली ने गुज़े से कहा मुझे सब पता है यही वज़ा है ना कि आप हमारी कंपनी के साथ अपना कॉंट्राक्ट खत्म करना चाते हो मैं जानती हो की कंपनी के अरेंजमेंट से आप बिल्कुल खुश नहीं हो तब ही तो आप यहां मिलन की फिल्म में काम करने के लिए आ गए आपने ही आक्टर बनने की जिद की थी और तो वार आपने मेरी पीट पीछे कुछ प्राइवेट इवेंस के लिए भी कॉंट्राक्ट साइन किया है आपको क्या लगता है मुझे सब के बारे में कुछ पता नहीं चलेगा अंजली ने गुस्से से कहा अगर मैंने कंपनी के साथ अपना कॉंट्राक्ट खत्म कर भी दिया तो इससे क्या होगा मैंने इतने साल कंपनी के लिए पैसे कमाए है और बदले में कंपनी ने मुझे क्या दिया आरव ने कहा अब अंजली का गुस्सा साथ में आसमान पर था ये सब आपने contract sign करते हुए क्यों नहीं कहा आपने उस वक्त इस बारे में कोई complaint क्यों नहीं की जब आप हमारी मैम के नजदी का रहे थे तब तो आपने ऐसा कुछ नहीं कहा हाँ तुम ठीक कह रही हो लेकिन इसके लिए तुम्हारी मैम नहीं मुझे force किया था वो चाती थी कि मैं उसके साथ रहू नहीं तो वो मुझे कभी इस industry में नहीं रहने देती उस वक्त मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था तो आखिर सच आपकी जबान पर आ ही गया हर अवसर आप ये मत सोचना कि आप अभी बहुत अच्छी position में हो इस तरह कॉंट्राक्ट तोड़ना कोई बच्चों का खेल नहीं है कॉंट्राक्ट तोड़ने पर आपको कंपनी को हर जाना भरना पड़ेगा और ज़रा सोचो अगर आपकी फैंस को सच पता चल गया कि आप यहां तक कैसे पहुँचे हो तो आपके reputation का क्या होगा क्या आपको लगता है सच जानने के बाद भी आपके फैंस आपको इतना प्यार देंगे जितना अभी दे रहे है अंजली ने कहा अच्छा होगा कि आप खुद को काबू में रखो नहीं तो मैं आपकी और मैम की न्यूट पिक्चर्स मीडिया में लीक करवा दोंगी बात में मुझे मत कहना कि मैंने आपको वो और नहीं किया था अंजली के मूँ से ये सब सुनकर आरव का चेहरा पीला पड़ गया था इस वक्त अंजली भी आरव को घोड़ते हुए देख रही थी यहां से चली जाओ मुझे तुम्हारी अप कोई जरुवत नहीं है आरव ने चिलाते हुए कहा मानना पड़ेगा आप में बहुत हिम्मत है इतना कहकर अंजली आरव की रूम से चली गई अंजली के जाने के बाद दरवासा बंध होने की आवाज आरव के कानों में गुंज रही थी गुस्से में आरव ने अपने हाथों की मुठी बना ली उन्हों जाने कब से इस दिन का इंतिजार कर रहा था उसने सोचा था कि कुछ वक्त और ये सब सहलेगा लेकिन अब उसका सबर तूट चुका था अब वो इसा बरदाश नहीं कर सकता था यहां दूसरी तरफ शिवानी ने अपना इंटरव्यू खत्म कर लिया था दो पहर के दो बच चुके थे वो अपने रूम में एक कमफर्टेबल सी ड्रेस पहन कर थोड़ी देर के लिए रेस्ट कर रही थी इसके बाद उसे रात को प्रोड़क्शन टीम के साथ डिनर पर भी जाना था आँखे बंद किये शिवानी को अभी सिर्फ दस मिनट ही हुए थे तब इसे डोर बल की आवास सुनाई थी रमन ने जैसे ही दर्वासा खुला तो आरव को अपने सामने खड़ा देख वो हैरान रह गया अब आरव सर अब यहाँ? रमन हर बढ़ाते हुए बोला शिवानी इस वक्त पूरी तरह नहीं सोई थी उसने जैसे ही रमन के मूर से आरव का नाम सुना तो उसका दिल तेजी से धरकने लगा उसने सूचा नहीं था कि आरव प्रेस रिलीज के दौरान इस तरह सब के सामने उससे मिलने पहुँच जाएगा आरव पहले तो ऐसा नहीं था वो हमेशा शिवानी से छुपकर ही मिलता था क्या शिवानी अंदर है? मुझे उससे कुछ बात करनी है आरव ने साफ-साफ शब्दों में कहा क्या आप शिवानी मैम से अपनी न्यू म्यूसिक आलबम के बारे में बात करना चाते हैं? मैंने सुनाया आप इस साल एक नई अलबम रिलीज करने के बारे में सोच रहे हैं रमन ने एक्साइटेड होते हुए कहा रमन की बात सुनकर आरव जट से बूला, नई, यहां शिवानी अपने रूम में लेटी उन दोनों की बातें सुन रही थी, उसे डर था कि कहीं आरव उन दोनों के रिलेशन्शिप के बारे में रमन को ना बता दे, इसलिए वो हडबडाते हुए अपने रूम से बाहर आई औ मुझे शिवानी से अकेले में बात करनी है, आरव ने बड़े ही प्यार से कहा, आरव ने शिवानी से जो भी बात करनी थी, वो रमन के सामने नहीं कर सकता था, आरव की बात सुनकर रमन को समझ नहीं आया कि वो आप क्या करे तब ही शिवानी ने अपने माथे पर हाथ फेड़ते हुए कहा अब रमन तुम प्लीज थोड़ी देर के लिए रूम से बाहर चले जाओ ओके माम इतना कहकर रमन चुप चाप रूम के बाहर जाकर खड़ा हो गया वो जानता था कि इस वक्त शिवानी रूम में आरव के साथ अकेली है इसलिए उसने दर्वाजे के पास खड़ी रहना ही बहतर समझा शिवानी की सिक्योरिटी उसके लिए सबसे जरूरी थी वो इस तरह शिवानी को रूम में अकेला छोड़ कर नहीं जाना चाहता था लेकिन आरव और शिवानी की बात मानने के सिवा रमन और कर भी क्या सकता था रमन के बाहर जाते ही आरव ने जट से दर्वाजा बंद कर लिया ये देखकर शिवानी का दिल जोरों से धड़कने लगा वो इससे पहले कभी इतनी नर्वस नहीं हुई थी तबी शिवानी ने खुद को शांत करने की कोशिश करती हुए धीमी आवाज में कहा आरव मैंने तुमें पहले ही सब कुछ क्लियर कर दिया था जो हुआ सो हुआ हम बीदी बातों को नहीं बदल सकते लेकिन प्लीज अब तुम मेरा पीछा करना छोड़ दो ये सुनकर आरव शिवानी के पास आ गया वो इस वक्त शिवानी के आँखों में देख रहा था मैं इतनी मेहनत आखिर किसके लिए कर रहा हूँ तुम्हारे कहने से हमारा रिलेशन्शिप इस तरह खत्म नहीं हो सकता शिवानी हम दोनों दूसरे कापल्स की तरह बिलकुल नहीं है मैं मानता हूँ कि तुमने मेरे बिना बहुत सी परिशानियों का अकेले सामना किया है इतने साल तुम मेरे बिना अकेले सफर करती रही लेकिन मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ कि ऐसा दुबारा कभी नहीं होगा मैंने अपनी कमपनी के साथ कॉंट्राक्ट खत्म करने की ठान ली है फिल्म के खत्म होते ही हम दोनों एक साथ रह सकते हैं हमें सरह अपने रिलेशनशिप को छुपाने की कोई जरुवत नहीं पड़ेगी ये सब सुनकर शिवानी थोड़ी देर चुप रही फिर उसने आरव की बात समझ ली तुम फिल्म के खत्मोंने का इंतजार क्यों कर रहे हो आरव मैं सब समझते हूँ तुम हमारे रिलेशनशिप को लेकर सुर्खियों में रहना चाते हो ताकि इस फिल्म के बाद भी तुम्हें मीडिया वाले अटेंशन देते रहें शिवानी ने कहा इस फिल्म की वज़ा से पहले ही सभी आर्टिस्ट को बहुत अटेंशन मिल चुकी है मुझे अब और एडलाइन्स में आने की जरूरत नहीं है कॉंट्राक्ट तोड़ते ही मुझे पहले अपनी कमपनी के साथ कुछ लीकल फॉर्मालिटीज पूरी करनी होंगी इस सब में मैं तुम्हें इन्वाल्व नहीं करना चाता इतना कैकर आरव शिवानी के और नज़्दी काकर खड़ा हो गया वो इस वक्त शिवानी को प्यार भरी नजरों से देख रहा था तब ही उसने शिवानी के चेहरे पर आए बालों को अपने हाथ से सहलाते हुए कहा शिवानी तुम नहीं जानते कि तुम से मिलने के लिए मैं कितना एक्साइटर था मुझे तुम्हें यहां देखकर बहुत खुशी हो रही है पता है मैं इस दिन का बेसबरी से इंतिजार कर रहा था शिवानी मैं तुम्हारे सिवा मेरे दिल में और कोई नहीं है अगर तुम्हें मेरी बात पर यकीन नहीं तो हम कल ही शादी कर लेते हैं इसके बाद हम तुम्हारे पैरेंस से मिलने चलेंगे उन्हें भी तो पता चले कि मुझे चुनकर तुमने सही फैसला लिया है आरव की बातें सुनने के बाद शिवानी अपनी नजरें उठा कर उसके हंसम चहरे की तरफ देखने लगी आरव दिखने में बहुत गोड लुकिंग था लुक्स के मामले में आरव भी कुछ कम नहीं था शिवानी कुछ देर यूही बिना पलकें जपकाए आरव को देखती रही वो बहुत सालों बाद उसे इतना नज़्दीक से देख रही थी आरव मैंने बहुत बार तुम्हें सपनों में ये सब कहते हुए इमाजन किया है लेकिन अब तुम वो पहले वाले आरव नहीं रहे जैसे मैं प्यार करती थी तुम बहुत बदल चुके हो शिवानी उदास होते हुए बोली कैस अब तुम तनुचा के वज़े से कह रही हो मुझे पता है तनुचा मुझे बिल्कुल पसंद नहीं करती क्या तुम मुझसे ज्यादा उस पर ट्रस्ट करती हो आरव हैरान होते हुए बोला आरव लोग तुम्हारे बारे में नजाने क्या कुछ कह रहे हैं तुम एक अमीर लड़की के साथ रिलेशन्शिप में हो मैं जानती हूँ वो लड़की तुम्हारी कमपनी के CEO की बेटी है तब ही कमपनी तुम्हारे उपर इतना खर्चा कर रही है वो तुमें हर तरह की facilities प्रोवाइड कर रहे हैं यही reason है कि आज तुम्हारे पास वो सब है जो तुम चाहते हो यह सब कहते हो यह शिवानी उदास होकर आरव की तरफ देखने लगी शिवानी को अपने दिल में एक चुबन सी मैसूस हो रही थी जो कुछ भी उसके और आरव के बीच हुआ था वो शिवानी के लिए किसे बूरे सपने की तरह था उसने कभी नहीं सोचा था कि उसका पहला प्यार इतनी जल्दी बदल जाएगा काश उस phone call पर ही हमारा relationship खत्म हो गया होता मुझे आज तुम से ये सब face to face नहीं कहना पड़ता इतने सालों में तुम्हें इस सब best मिला है तुमने जो चाहा तुम्हें वो मिल गया तुमने बड़ी आसानी से इस film में भी अपनी जगा बना ली आरव इस film का हिस्सा बनने से पहले मैं तुम्हारे बारे में ज्यादा कुछ नहीं जानती थी लेकिन अब मैंने लोगों से तुम्हारे बारे में बहुत कुछ सुना है शिवानी तुम तो जानती हो कि मैं कितना बड़ा स्टार हूँ लोग मेरे बारे में जूटी और मनकणंत बाते करते हैं वो सब मुझ से जलते हैं, क्या तुम्हें मुझ पर बिल्कुल ट्रस्ट नहीं? पहले तो तुम मुझ पर आख बंद करके ट्रस्ट करती थी, फिर अब तुम्हें क्या हो गया है? मैं सच कहा रहा हूँ, सब लोग मेरी रेपूटेशन खराब करना चाते हैं, शिवानी भले ही सारी दुनिया मेरे खिलाफ क्यों ना हो जाए? अगर तुम मेरे साथ हो, तो मुझे किसी से डरने की जरूरत नहीं। आरव शिवानी को सफाई देने की बहुत कोशिश कर रहा था, ये देखकर शिवानी खुद को रोक नहीं पाई, वो आरव से बहुत डिसपॉइंटेड आरव अब भी शिवानी से जूट बोल रहा था, तुम इतना बदल जाओगे मैंने कभी नहीं सोचा था, आरव तुम अपनी गलती मानने को तैयारी नहीं हो, तुम जानती भी हो तुमने क्या किया है? शिवानी गुस्से से बोली, आरव को सामने खड़ा देख, शिवानी क अपनी लाइफ के बीते हुए पल याद आ रहे थे, उसने यहां तक पहुँचने के लिए बहुत स्ट्रगल किया था, जिस लड़के के लिए शिवानी ने ये सब किया, वो तब किसी और अमीर लड़की के साथ रिलेशन्शिप में था, आरव ने शिवानी को धोका दिया अब शिवानी अंदर से पूरी तरह तूट चुकी थी, उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था, वो जानती थी कि पुराने जखम कुरिदने से उसे दर्द के सिवा और कुछ नहीं मिलेगा, अचानक शिवानी को सांस लेने में मुश्किल होने लगी, देखो आरव, अगर तुम म मेरी नजरों में तुम्हारी इज़त बची रहेगी, क्या तुम मुझे बेवकूप समझते हो, जब हम डेट कर रहे थे तो तुम हमारे रिलेशन्शिप को लेकर बहुत कैयरफुल थे, तुम्हें हमेशा इस बात का डर लगा रहता था, कि हमें मीडिया वाले ना देख ले उस वक्त तुम एक स्टार थे और मैं एक नॉमल सी लड़की, आगर तुम हमारे रिष्टे को सबसे छुपा कर क्यों रखना चाते थे, अब मैं भी एक फेमस स्टार बन चुकी हूँ, लेकिन मैं तुम्हारे जैसी बिल्कुल नहीं हूँ, मैं जानती हूँ कि तुम्हारी क चेहरा पीला पड़ चुका था, वो बहुत ठका हुआ लग रहा था, अब शिवाने चुप चाप आरव की तरफ देखने लगी, तब ही आरव ने एक मुठी बनाते हुए गहरी सांस ली और अपना सिर जुकाते हुए कहा, शिवाने मुझे माफ कर दो, मुझे लगा था शिवानी की आँखे लाल पड़ चुकी थी, वो इस वक्त बहुत गुस्से में थी, वो आरव से दो कदम दूर हो गई, रूम के अंदर हीटर लगा था, इसके बावजूद शिवानी का सारा शरीर ठंडा पड़ चुका था, क्या फेमस होना ही तुम्हारे लिए सब कुछ ह चुक्ता है, क्या इसके लिए तुम अपनी moral values तक को भूल गए, शिवानी ने कहा, शिवानी को ये सब कहता देख, आरव को बहुत बुरा लग रहा था, मैं ये सब करना नहीं चाहता था, मैं तो सिर्फ तुम्हारे साथ रहना चाहता था, तुम्हें एक अच्छी family से belong करत है हम तुम्हारे कंपारिसन में बहुत गरीब हैं और हमारा स्टेटस भी मैच नहीं होता वो कभी मुझे अपने दामाद के रूप में अकसप नहीं करेंगे उन्होंने ये भी कहा था कि मुझे ऐसे सिंगर्स तो आजकल कहीं भी मिल जाते हैं मैं कभी एक बड़ा स्टार नही मुझे चुना तुम मुझे फॉलो करती हुई मेरे पीछे पीछे आ गई मेरे लिए तुमने अपने पैरेंस के साथ बात तक करना बंद कर दिया मेरी वजह से तुम्हारी फैमिली और तुम्हें बहुत सफर करना पड़ा है शिवानी मैंने उसी दिन ठान लिया था कि मैं ल पैरेंस एक्जाम के बाद तुम्हारे डाट मुझे से बात करने आये थे तुम्हें पता है मुझे शेहर की सबसे बड़ी उनिवर्सिटी में अड्मिशन मिला था लेकिन फिर भी तुम्हारे डाट को इससे कोई खुशी नहीं हुई और बहला होती भी क्यों तुम्हारी फ तब तक मैं तुमसे दूर रहूँगा अब मेरा और तुम्हारी फैमली का स्टेटस मैच होता है मैं जानता था कि जब तक मैं पॉपलर नहीं बन जाता तब तक तुम्हारे पैरेंस भी हम दोनों के रिष्टे के लिए हां नहीं करेंगे शिवानी आरव की बातें सुनकर द सपोर्ट नहीं था मैं भले ही कितनी मेहनत क्यों ना कर लूँ गागा कर मेरा गला दर्द करने लगता था वहां गाने के साथ-साथ डांस करते हुए मेरे पैरों में छाले पड़ जाते थे लेकिन अपना सौ परसेंट देने के बाद भी मुझे काम नहीं दे रहा था कोई श मिशा कहता था कि सब लोग मेरी बहुत तारीफ करते हैं सब मुझे बहुत अटेंशन देते हैं वहां पर सब अच्छे से चल रहा है लेकिन वो सब जूट था तुम्हें पता है कई बार तो मुझे एक वक्त का खाना भी नसीब नहीं होता था मुझे टेंशन की वज़ा से स गहरी सांस ली और गिडगडाते हुए बोला शिवानी मैं पूरी तरह तोट चुका था आरव की बातें सुनकर शिवानी जोर-जोर से रोने लगी उसके लंबी काली पल के आंसों से भीग चुकी थी तब ही मेरी मुलाकात मेरी कंपनी के CEO की बेटी से हुई उसने कहा कि वो मुझे बहुत पसंद करती है या तो मैं उसकी साथ रिलेशन्शिप में आ जाओ या फिर खाली हाथ घर वापस लोट जाओ यहां घर पर तुम इस उम्मीद में थी कि मैं एक बड़ा स्टार बन कर लोटूँगा सबको मुझसे बहुत उम्मीदें थी यहां तुम मेरे थी कि आरव क्या कहने के कोशिश कर रहा था शिवानी इस वक्त बुरी तरह तूट चुकी थी उसकी आँखों से आशू रुकने का नाम नहीं ले रहे थे उसने कभी नहीं सोचा था कि आरव उसके साथ ऐसा कुछ करेगा लेकिन शिवानी मेरा फ्यूचर तो तुम्हारे सा था ना मैं जानता हूं कि मैंने उस लड़की को कभी प्यार नहीं किया मैं तो सिर्फ तुम से प्यार करता हूं और अब ये सारी बाते मुझे और परिशान नहीं कर पाएंगी ये कहते हुए आरव ने अपना हाथ शिवानी के कंधे पर रख दिया मैं सब कुछ ठीक कर दू शिवानी तुम बस एक बार मुझे माफ कर दो इस मुकाम पर पहुँचना हम दोनों के लिए बहुत मुश्किल था हम दोनों ने यहां तक पहुँचने के लिए बहुत कुछ खोया है आरव ने आगे कहा शिवानी प्लीज मुझे माफ कर दो आरव ने कहा माफ क्या मुझे आरव को माफ कर देना चाहिए शिवानी मन ही मन बड़बडाई इस वक्त वो कहीं खोई हुई थी उसकी आँखों में दर्द और आंसू थे मुझे रोते हुए आरव को देखने की कोशिश करने लगी उसे आरव का चेहरा थोड़ा दुंदला दिखाई दे रहा था शिवानी ने जैसे ही आरव के चेहरे को छोने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाया तो उसके दिमाग में आरव और उस लड़की की पिक्चर घूमने लगी आरव ने उसे धोखा दिया था वो फेमस होने के लिए किसी और लड़की को प्यार कैसे कर सकता था माना शिवानी अब बरजिन नहीं रही थी लेकिन उसने कभी आरव को धोखा देने के बारे में सोचा तक नहीं था उस दिन क्लब में जो कुछ भी हुआ वो सिर्फ एक आक्सिडन्ट था लेकिन आरव ने तो ये सब कुछ जान बूच कर किया था वो दौलत और शोहरत के नश्य में इतना अंधा हो गया कि वो अपने प्यार तक को भूल गया जब वो दोनों यंग थे तो उन्होंने एक दूसरे से प्रॉमिस किया था कि वो किसी और को एक दूसरे को छूने तक नहीं देंगे लेकिन अफसोस जैसा उन्होंने सोचा था वैसा कुछ नहीं हुआ कुछ देर आरव और उस लड़की के बारे में सोचने के बाद शिवानी ने एक गहरी सांस लेते हुए कहा आरव मैंने तुम्हें माफ कर दिया है ये सुनकर आरव मुस्कुराने लगा लेकिन शिवानी ने इसके आगी जो कहा उससे आरव की सारी excitement कुछ ही seconds में गायब हो गई लेकिन अब हम दोनों एक साथ नहीं रह सकते इतना कहकर शिवानी ने अपने कंधों से आरव के हाथ जटक दिये शिवानी की बात सुनकर आरव का चेहरा पीला पड़ गया था ज़रा सोचो अगर famous होने के लिए मैं भी किसी लड़के के साथ एक रात गुजार लूँ तो क्या तुम ये सब बरदाश्ट करोगे शिवानी आगे बोली कभी आरव ने सिर नामे हिलाते हुए कहा तुम कभी ऐसा नहीं करोगी तुम्हारी फैमिली पहले से ही रिच है और अब तुम अपनी काबिलियत से एक बड़ी स्टार बन चुकी हो मैं जानता हूँ तुम कभी ऐसा कुछ नहीं कर सकती माना मेरी फैमिली को कभी पैसों की कमी नहीं हुई लेकिन तुम्हें पाने के लिए मैंने अपना सब कुछ खो दिया था मैं अपनी फैमिली और पैसों को छोड़कर तुम्हारे पास आई थी कॉलेज के दिनों में मैं कुछ पैसे कमाने के लिए छोटे मुटे रेस्टरॉंस में गाना काती थी मैं अपनी छोटी से दुनिया में बहुत खुश थी कही बार बहुत से लोगों ने मुझे अपने साथ रात गुजारने के लिए भी फोर्स किया था लेकिन मैंने हिम्मत दिखा कर उन सब को ना कह दिया था पता है सारा दिन मैं काम करके बहुत ठक जाती थी मैं बहुत लखी थी कि मुझे सिंगर बनने का मौका मिला लेकिन इस सब के लिए मैंने कभी अपने संसकारों को नहीं छोड़ा शोहरत पाने के लिए मैंने कभी खुद को बेचने के बारे में नहीं सोचा पता है गर मैं सिंगर नहीं बनती तो मैं पॉपिलर होने के लिए कोई गलत रास्ता कभी नहीं चुनती, ये entertainment industry ही मेरी आखरी choice नहीं थी, मैं कोई और job करके पैसे कमा सकती थी, I'm sorry आरव, हम दोनों के रास्ते अब बहुत अलग हैं, हम दोनों अब कभी एक नहीं हो सकते, शुकर है तुमने मुझे सब सच सच बता दि तुम्हें जरूर future में मुझसे अच्छी लड़की मिल जाएगी, शिवानी तुम ये सब क्या कह रही हो, आरव हड बढाते हुए बोला, आरव को उम्मीद नहीं थी कि शिवानी ऐसा कुछ कहने वाली है, अचानक उसने शिवानी को पकड़ कर अपनी तरफ खीचा, और वो उसे कसकर हग करने लगा, शिवानी तुम ऐसा नहीं कर सकती, प्लीज मुझे एक चांस तो दो, आरव ने कहा, इतना कहकर वो शिवानी के होटों के नजदीक आने लगा, इस वक्त वो शिवानी को किस करने की कूशिश कर रहा था, ये सोचकर कि आरव पहले किसी और लड़क उसे, ये तुम क्या कर रहे हो, शिवानी ये कहते हुए, आरव से दूर होने की कूशिश करने लगी, लेकिन आरव शिवानी की बात मानने को तयार ही नहीं था, वो जबरतस्ती उसे किस करने की कूशिश करता जा रहा था, आरव अगर तुम अभी यहां से नहीं गए, तो म आरव दंग रह गया। उसकी पैरों तले जमीन खिसक चुकी थी। तभी शिवानी ने आरव को धक्का देते हुए खुद से दूर कर दिया और कहा। आरव जाओ यहां से। आरव वहां खड़ा चुपचाब शिवानी को देख रहा था। इस वक्त उसकी आँखें गुस्से से लाल पड़ चुकी थी। उसने कभी नहीं सोचा था कि शिवानी उसके साथ इस तरह बिहेव करेगी। यहां दूसरी तरफ शिवानी के रूम के बाहर खड़े रमन को बहुत देर हो गई थी। उसे अब कुछ ठीक नहीं लग रहा था। आरव और शिवानी बहुत देर से रूम में अकेले थे। रमन नहीं जानता था कि उन दोनों के बीच इस वक्त क्या चल रहा है। और वो रमन को ये तो पता चल गया था कि शिवानी और आरव एक दूसरे को पहले से जानती है। कहिए तोनों एक दूसरे के साथ रिलेशन्शिप में तो नहीं है। रमन मन ही मन बढ़बढाया। ये सब सोच कर ही वो बहुत एक्साइटिड हो गया था। अगर ये सच हुआ तो सब लोग ये सुनकर हैरान रह जाएंगे। रमन ये सब सोच ही रहा था कि तभी उसकी नजरें हॉल के दूसरी तरफ से आते हुए सिधार्थ पर पड़ी। सिधार्थ इस वक्त अपनी पॉकेट में हाथ डाल कर इस तरह चल रहा था मानों वो किसी फैशन रनवे पर हो। वो इस वक्त ग्रे सूट में बहुत अट्राक्टिव लग रहा था। सिधार्थ को देखकर रमन कुछ देर के लिए उसे देखता ही रह गया। रमन को सिधार्थ की परसनालटी और करिज्मा बहुत अच्छा लगता था। रमन को इस तरह शिवानी के रूम के बाहर खड़ होगा इसलिए मैं खुद बाहर आकर रिपोर्टर्थ का इंतिजार करने लग गया। ये सब कहते हुए रमन इधर उधर देख रहा था। रमन सिधार्थ को नहीं बताना चाहता था कि इस वक्त शिवानी अपने रूम में आरव के साथ अकेली है। रमन की बात सुनकर सिधा सिधार्थ ने अपने हाथ फोल्ड किये और वो से घूरते हुए बुला। तो इसमें कौन सी बड़ी बात है? बस रिपोर्टर्थ को शिवानी का रूम नंबर बता दो। तुम्हें या इस तरह खड़े होकर इंतिजार करने की क्या जरूरत है? शायद तुम ठीक कह रहे हो लेकिन अब जब मैं या इतनी देर से खड़ा हूँ तो थोड़ी देर और रिपोर्टर्थ के इंतिजार कर लेता हूँ। रमन ने धीरे से कहा। ये सुनकर सिधार्थ ने आगे कुछ नहीं कहा। वो चुपचाप रमन को घूर कर देख रहा था। सिधार्थ समझ गया था कि दाल में जरूर कुछ तो काला है। डारेक्टर होने के नाते वो मन ही मन सूच रहा था कि रमन की आक्टिंग स्किल्स बहुत ही बेकार है। अचानक रमन घबरा गया। उसे समझ नहीं आया कि वो आगे क्या कहे। तब ही शिवानी के रूम का दरवासा खुला और वहां स से आरव बाहर आया। इस वक्त आरव के गाल पर पिंक लिप्स्टिक का निशान था। ये देखकर सिधार्थ हैरान रह गया। सिधार्थ को अपनी आखों पर यकीन नहीं हो रहा था। अचानक उसे याद आया कि आज शिवानी ने पिंक कलर की लिप्स्टिक लगाई वो इस वक्त बहुत गुस्से में था। सिधार्थ के चेहरे के एक्स्प्रेशन देखकर रमन थोड़ा घबरा गया। वो सिधार्थ से कुछ कहना चाता था लेकिन अफसोस उसके मुझ से इस वक्त एक शब्द तक नहीं निकला। आरव भी किसी से बात करने के मूड में न यहां बहुत से रिपोर्टर्ज हैं। अगर उन्होंने इस तरह आरव की पिक्चर क्लिक कर ली तो इस उसकी सारी रेपिटेशन मिठी में मिल जाएगी। सिधार्थ की बात सुनकर रमन लंबे-लंबे कदम रखता हुआ आरव के पीछे चला गया। इसके बाद सिधार्थ बिना दरवासा नौक किये शिवानी के रूम में घुज गया। शिवानी को लगा कि रमन वापस आ गया है। इसलिए वो अपने आसू पोचते हुए बोली। अभी मुझसे कोई सवाल मत करना, मुझे थोड़ा वक्त चाहिए। तुम्हें के सीज के लिए वक्त चाहिए। अचानक शिवानी को एक भारी सी आवाज सुनाई दी। वो इस आवाज को अच्छे से पहचानती थी। उसने जैसे ही मुड़कर देखा तो वो हैरान रह गई। इस वक्त सिधार्थ उसके सामने खड़ा था। सिधार्थ की हैंसम चेरे पर गुसा साफ दिख रहा था। त अचानक शिवानी के मन में ख्यालाया कहीं सिधार्थ ने आरव को रूम से बाहर जाते तो नहीं देख लिया। सिधार्थ ने शिवानी की बात का कोई जवाब नहीं दिया। वो तो बस चुप-चाप शिवानी को उपर से नीचे तक स्कैन कर रहा था। शिवानी की आखे इस वक्त नम थी, आसुमों के निशान उसके गालों पर साफ दिख रहे थे, उसका काजल और लिपस्टिक फेले हुए थे, शिवानी के होटों पर इस वक्त वही पिंक लिपस्टिक लगी थी, जो सिधार्थ ने थोड़ी दिर पहले आरव के गाल पर देखी थी, इसका मतलब शिवानी ने आरव को किस किया था, सिधार्थ मन ही मन बढ़ बढ़ाया, ये सूच कर ही उसका सारा शरीर ठंडा पढ़ने लगा, इस वक्त उसे अपनी दिल में एक चुभन सी महसूस हो रही थी, ऐसा लग रहा था मानो कोई लगातार उसके दिल में सुईया चुबो रहा ह हौल में सिधार्थ ने बहुत बार नोटिस किया था, कि आरव बार बार शिवानी की तरफ ही देख रहा था, इसका मतलब स्टेज पर अपने साथ डांस करने के लिए भी आरव ने जान बूच कर शिवानी को चुना, वो से स्पेशल अटेंशन दे रहा था, लिफ्ट में भ ऐसा सोचा था, वैसा कुछ हुआ ही नहीं था, उसे लगा था कि वो धीरे-धीरे शिवानी के नजदी काएगा, लेकिन शायद ऐसा करने में उसने बहुत देर कर दी थी, उससे पहले आरव शिवानी के नजदी का गया था, अगर शिवानी किसी और लड़के के साथ शिवानी के नजदी का रहा था, उसकी आखों में गुसा साफ दिख रहा था, शिवानी इस वक्त बहुत डरी हुई थी, अब वो समझ गई थी कि सिद्धार्थ ने आरव को रूम से बाहर जाते देख लिया था, माना शिवानी सिद्धार्थ से उम्र में बड़ी थी, लेक करने आया था, हमारे बीच में कोई रिष्टा नहीं है, शिवानी हडबढाते हुए पोली, तुम जूट बोल रही हो, सिद्धार्थ ने गुसे से कहा, इतना कहकर सिद्धार्थ ने शिवानी का हाथ कसकर पकड़ा, और फिर उसे अपनी तरफ खींच लिया, तुमारी आख किसी भी लड़के के लिए रूम, इससे तुमारा कोई लेना देना नहीं है, शिवानी ने बेरुखी से कहा, शिवानी के मूर से ये सब सुनकर सिद्धार्थ का दिल तूट कया, उसे अपनी पूरी जिंदगी में कभी इतनी बेचैनी महसूस नहीं हुई थी, आज सिद्ध सिद्धार्थ कभी उसके लिए आरफ जितना इंपॉर्टेंट था ही नहीं, ठीक है तुम्हें लगता है कि मेरा तुमसे कोई लेना देना नहीं है, तो आज मैं तुम्हारी ये गलत फहमी दूर कर देता हूँ, सिद्धार्थ ने बेरुखी से कहा, इतना कहकर उसने अचान मत करो, मैं तुमसे नफरत नहीं करना चाती, शिवानी मायूस होते हुए बोली, इतना कहकर उसने अपने हाथ सिद्धार्थ के हाथों से छुड़बाए, और फिर वो अपने हाथों को सिद्धार्थ के सीने पर पीटने लगी, शिवानी आज बहुत दुखी थी, उसने अचानक वो फूट फूट कर रोने लगी, उसकी आँखों से बहते हुए आसुओं को देखकर सिद्धार्थ से रहा नहीं गया, तुम रो क्या रही हो, मैंने अभी कुछ किया ही नहीं, सिद्धार्थ घबराते हुए बोला, उसने पहले बहुत सी लड़गियों को अपने स पढ़ रहा था, शिवानी को रोता देख सिद्धार्थ को बहुत helpless feel हो रहा था, ये पहली बार था जब वो ऐसा कुछ महसूस कर रहा था, उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो ऐसा क्या करे जिससे शिवानी चुप हो जाए, वो कभी उसे इस सरहा रोता हुआ नहीं देख सकता सिध्धार्थ, तुम हमीशा मुझे परिशान करते रहते हो, सब मुझे परिशान करते हैं मिरी situation का फाइदा उठाते हैं, ये कहने के बाद शिवानी और जोर-зोर से रोने लगी, situation का फाइदा, अचानक शिवानी की बात सुनकर सिध्धार्थ के चेहरे के expressions बदल गए, वो इतना कहकर सिधार्थ जैसे ही शिवानी से दूर जाने लगा, शिवानी न उसका हाथ पकड़ लिया, वो सिधार्थ को रोकते हुए बोली, आरव ने कुछ नहीं किया, तुम जूट बोल रही हो, मैंने अभी-अभी उसके गाल बर तुमारे लिपस्टिक का निशान देखा, क शिवानी को याद भी नहीं था कि उसके लिपस्टिक का बाराव के गालों पर लग गई, उसे इस सब के लिए बहुत बुरा लग रहा था, सिधार्थ को इस तरह खुद पर हक चमाता देख, शिवानी का दिल तेजी से धरकने लगा, आरव मुझे किस नहीं कर पाया, मैंने उसे ऐसा कुछ नहीं करने दिया, वो मेरे साथ जबरदस्टी करने की कोशिश कर रहा था, जिसकी वज़ा से मेरी लिपस्टिक के निशानों उसके गालों पर लग गए, जैसा तुम सोच रहे हो वैसा कुछ नहीं है, शिवानी अपनी नजनी चुकाते होई दीरे से बढ़ बढ़ाई, वो तुम्हें जबरदस्टी किस करने की कोशिश कर रहा था, सिधार्थ अपना से रहलाते हुए बोला, आरव इतना गिर जायका मैंने कभी नहीं सोचा था, माना मैं तुम्हें पसंद करता हूँ, लेकिन मैंने कभी तुम्हारी परमिशन के बिना तुम्हें कि मैंने के बारे में सोचा तक नहीं, उसे क्या लगता है कि अब वो एक बड़ा स्टार बन चुका है, किसी के भी साथ कुछ भी कर सकता है, उसे क्या लगता है उसे रोकने वाला कोई नहीं है, मैं उसे छोड़ूँगा नहीं, सिधार्थ प्लीज शांत हो जाओ, जैसा तुम सोच रहे हो, वैसा कुछ नहीं है, शिवानी को डर था कि सिधार्थ कहीं इतने बड़े इवेंट में आरव के साथ जगणाना कर ले, इसलिए वो आरव को समझाते होई बोली, वो मैं और आरव, हम, तुम दोनों हम कब से हो गए, दुबारा अपना नाम उसके साथ मन जोड बले ही वो तुम्हारा एक्स बॉयफ्रेंट क्यों नहीं हो, लेगन आप तुम्हारा आरव से कोई लिए हो जाओ, जैसा तुम सोच रहे हो, वैसा कुछ नहीं है, शिवानी को डर था कि सिधार्थ कहीं इतने बड़े इवेंट में आरव के साथ जगणाना कर ले, इसलिए वो आरव को समझाते हुए बोली, वो मैं और आरव, हम, तुम दोनों हम कबसे हो गए, दुबारा अपना नाम उसके साथ मत जोड़ना, भले ही वो तुम्हारा एक्स बॉयफ्रेंट क्यों नहीं हो, लेगन आप तुम्हारा आरव से कोई लिना देना नहीं है, तुम्हें कै यहाउस के साथ रूम में अकेली थी, रमन बाहर दरवाजे पर खड़ा था, और तुम अब रो रही हो, इस सबसे मैंने गैस कर लिया कि जरूर तुम दोनों के बीच कोई रिष्टा है, शिवानी इस वक्त बहुत उदास थी, उसे सिधार्थ के लिए बुरा लग रहा था, वो जानती थी कि सिधार्थ उसे पसंद करता है, शिवानी को पहले ही समझ जाना चाहिए था, कि सिधार्थ आज नहीं तो कल, उसका ये सच जान ही जाएगा, आफ्टर ओल वो इतना स्मार्ट चो है, सिधार्थ ने थोड़ी देर पहले जो कुछ भी देखा था, उससे वो स समझ गया था कि आरव ही शिवानी का एक्स बॉइफरिंड है, सिधार्थ प्लीज इस पारे में किसी से कुछ मत कहना, शिवानी ने कुछ तेर सोचने के बाद कहा, क्यो ना कहूं, क्या तुम अब भी उस आरव को प्रोटेक्ट करने के बारे में सोच रही हो, सिधार्थ ने थी, उसे इस बात का बहुत बुरा लग रहा था, कि कुछ साल पहले आरव के पास शिवानी का प्यार, अफेक्शन और अटेंशन सब था, यहां दूसरी तरफ ये सब पाने के लिए सिधार्थ बहुत मेहनत कर रहा था, शिवानी आरव को जरूर कोई तो सपोर्ट कर रहा ह उसने जरूर फेमस होने के लिए किसी लड़की, इसके आगे सिधार्थ कुछ कह पाता, तबी शिवानी ने उची आवाज में कहा, बस करो सिधार्थ, यह देखकर सिधार्थ हैरान रह गया, उसे शिवानी से ये उमीद नहीं थी, तुम उस लड़के के लिए मुझ पर चि मैंने इस रिलेशन्शिप को अपना सब कुछ दे दिया, लेकिन फिर भी बदले में मुझे दुख के सिवा कुछ नहीं मिला, आज मैंने आरव के साथ सारे रिष्टे तोड़ दिये हैं, अब से हम एक दूसरे को नहीं जानते, अब से वो मेरे लिए अंजान है, मैं दोबा सिवानी को इस तरह रोते हुए नहीं देख पा रहा था, पर तुम इस सरा रो क्यों रही हो, क्या तुम उसे खुद से दूर नहीं जाने देना चाहती, सिवानी थोड़ा फ्रस्ट्रेटिड लग रही थी, वो अब सब के सवालों के जवाब देकर ठक चुकी थी, बातें करती हुए सिद्धार्थ बड़े प्यार से शिवानी के बालों को सहला रहा था, वो दोनों इस वक्त एक साथ बैट पर थे, शिवानी ने खुद को सिद्धार्थ से दूर करने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो नाकाम रही, ये तुम क्या कह रही हो, मैं मानता कि मुझे पहले कभी किसी से प्यार नहीं हुआ, लेकिन आज मैं तुम्हें बहुत प्यार करूँगा, मुझे उस आरव से जलन हो रही है, तुम उसके लिए रोग क्यों रही हो, अब सिद्धार्थ अपने एमोशन्स को और छुपा कर नहीं रख सकता था, शिवानी I love you, मै जानता हूं कि इतनी आसानी से तुम मुझे अपने दिल में जगा नहीं दोगी, इसलिए आज से मैं जबरदस्ती तुमारी इस छोटी सी दुनिया में कदम रख रहा हूं, अब से तुमारा हर दुख मेरा है, यह आसू भी मेरे है, तुम पर सिर्फ और सिर्फ मेरा हक है, य सिध्धार्थ की बातें सुनकर शिवानी हैरान रह गई, तब उसने खुद को संभाला और जट से कहा, यह तुम क्या कह रहे हो सिध्धार्थ, मुझे जाने दो, लेकिन सिध्धार्थ ने शिवानी की बात नहीं सुनी, वो शिवानी के नस्दीक आया और उसे पाशिनेटल किस करने लगा, इस बार सब कुछ बहुत अलग था, पहले जब सिध्धार्थ ने शिवानी को किस किया था, तब उसका ऐसा कोई intention नहीं था, लेकिन आज सिध्धार्थ जान भूच कर शिवानी को किस कर रहा था, अचानक शिवानी के दिमाग ने काम करना बंद कर दिया था आज शिवानी के साथ बहुत कुछ हो चुका था इस वज़ा से उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था शिवानी ने आरव को तो उसे किस करने नहीं दिया था लेकिन यहां दूसरी तरफ उसने सिध्धार्थ को ऐसा करने से रोका तक नहीं इस वक्त सिध्धार्थ शिवानी के बेट पर लेटा हुआ उसे लगातार किस करता जा रहा था अब सिध्धार्थ का खुद पर काबू नहीं था उपाशनेटली शिवानी को कभी उसके होटों पर तो कभी गालों पर किस कर रहा था अचानक शिवानी को वो रात याद आ गई जब सिध्धार्थ उसे ऐसे पाशनेटली किस करता जा रहा था ये सोच कर ही शिवानी का दिल जोरों से धड़कने लग गया उसे अब सांस लेने में थोड़ी मुश्किल होने लगी उसे रूम में इतनी ठंड में भी गर्मी का एहसास हो रहा था यहां दूसरी तरफ सिध्धार्थ शिवानी को छोड़ने को ही तयार नहीं था वो तो बस अपनी ही किसी दुनिया में खोया था ये सब सिध्धार्थ के लिए नया था उसने सोचा भी नहीं था कि वो आज शिवानी के साथ ऐसा कुछ करेगा लेकिन वो जब भी शिवानी का मासूम और खुबजूरा चेहरा देखता तो उसे उस पर प्यार आने लगता था सिध्धार्थ बड़े प्यार से शिवानी की सौफ्ट स्किन को छू रहा था सिध्धार्थ मुझे जाने तो दर्वासे पर रमन है ये बोलते हुए उसके होट काप रहे थे अपनी बात खत्म करने के बाद शिवानी ने एक गहरी सांस ली उसे कुछ देर बाहरी रहने दो सिध्धार्थ ने कहा इसके बाद सिध्धार्थ ने शिवानी को दुबारा अपनी बाहों में भर लिया इससे पहले कि शिवानी कुछ कह पाती सिध्धार्थ ने अपना एक हाथ शिवानी की कमर पर रख लिया और फिर वो दूसरा हाथ उसके बालों में फेड़ते हुए उसे दुबारा किस करने लगा शिवानी का चेहरा इस वक्त शर्म से लाल पड़ चुका था उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था सिधार्थ की लंबी-लंबी पलकें उसके गालों को टच कर रही थी शिवानी को अंदाजा भी नहीं था कि सिधार्थ उसे इतना प्यार करता है ये पहली बार था जब सिधार्थ ने खुद से आगे बढ़कर शिवानी को इस तरह किस किया था उसने ऐसा कुछ पहले कभी फील नहीं किया था आज शिवानी को किस करने के बाद सिधार्ट भी समझ गया कि वो शिवानी को कितना प्यार करता है कुछ देर बाद वो शिवानी को अपनी बड़ी बड़ी चमकती हुई आँखों से देखने लगा तब इ शिवानी ने अपना सिर सिधार्थ की सीने पर रखते हुए अपनी आंखें बंद कर ली शिवानी को बहुत शर्मा रही थी उसने इस वक्त एक Backless Dress पहनी थी उस Dress में वो बेहत खुबसूरत लग रही थी अचानक सिधार्थ ने अपनी दोनों हाथ शिवानी की कमर पर रख लिये शिवानी की बॉड़ी को छूते ही उसका बॉड़ी टेंपुरेचर बढ़ने लगा था सिधार्थ का बस चलता तो न जाने वो इस वक्द शिवानी के साथ क्या कर बैठता लेकिन वो ये भी अच्छी तरह जानता था कि इस सब के लिए ये सही वक्त नहीं था आज उन दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट दिन था अचानक सिधार्थ शिवानी से दूर होकर लंबी-लंबी सांसे लेने लगा शिवानी इस बात से हैरान थी कि सिधार्थ ने उसे इतनी आसानी से कैसे छोड़ दिया था कुछ देर के लिए तो उसे कुछ समझ नहीं आया इसके बाद उसने जैसे तैसे खुद कुछ संभाला कि तभी उसे रियलाइज हुआ कि थोड़ी देर पहले सिधार्थ उसे कैसे किस कर रहा था ये सोच कर उसका सारा शरीर ठंडा पढ़ने लगा था शरम से उसके गाल लाल पड़ चुके थे शिवानी ने कभी सोचा भी नहीं था कि सिधार्थ उसके साथ ऐसा कुछ करेगा इस वक्त उसके होटों पर शिवानी की लिपस्टिक के निशान थे जिससे सिधार्थ और भी क्यूट और अट्राक्टिव लग रहा था तभी सिधार्थ हाथ से अपने होटों को साफ करते हुए बोला पिंक लिपस्टिक तुम पर बहुत अच्छी लगती है सिधार्थ की बात सुनकर शिवानी चुप पड़ गई तभी सिधार्थ मुस्कुराते हुए आगे बोला इसका टेस्ट इतना भी बुरा नहीं है वैसे मैं लिपस्टिक की नहीं तुमारे लिपस की बात कर रहा हूँ सिधार्थ ने बात पलटते हुए कहा इस वक्त वो शिवानी के साथ फ्लर्ट करने की कोशिश कर रहा था ये देखकर शिवानी को शर्मिंदगी महसूस होने लगी थी सिध्धार्थ उम्र में उससे छोटा था फिर भी शिवानी की उसके सामने एक नहीं चलती थी सिध्धार्थ प्लीज यहां से जाओ शिवानी हिचकिचाते हुए बोली, वो जानती थी कि अगर सिध्धार्थ कुछ देर और उसके पास रहा, तो ये उन दोनों के लिए ही ठीक नहीं होगा लेकिन सिध्धार्थ इतनी आसानी से कहा मानने वाला था, उसने शिवानी की बात को अंसुना कर दिया, और फिर वो मुश्कुराते हुए उसके पास आगर बैठ गया शिवानी का ध्यान इस वक्त कहीं और ही था, कि तभी सिध्धार्थ ने बड़े प्यार से अपनी दोनों हाथ शिवानी के गालों पर रखे, और फिर दोबारा उसके नजदीक आने लगा ये देखकर शिवानी हडबढाते हुए बैठ से उठ गई, वो जैसे ही सिध्धार्थ से दूर जाने लगी कि तभी सिध्धार्थ ने उससे पकड़ कर अपनी तरफ खींच लिया, जिस वजह से वो उसकी बाहों में आकर गिर गई, इसके बाद सिध्धार्थ ने अपने द सिध्धार्थ उसे छेड़ते हुए बोला, वो शिवानी को इस तरह शर्माता हुआ देखकर खुद को रोक नहीं पाया और प्यार से उसके गालों को खीचने लगा, शर्माते हुए शिवानी सिध्धार्थ को और भी प्यारी लग रही थी, सिध्धार्थ के चूने से टांक खीचता रहता था, सिध्धार्थ बाते करने में ही नहीं बलकि फ्लर्ट करने में भी शिवानी से दो कदम आगे था, शिवानी तो बेचारी एक सीधी साधी सिंपल सी लड़की थी, जिसने कभी नहीं सोचा था कि उसकी जिंदगी में सिध्धार्थ जैसा कोई के साथ फील नहीं किया था, शिवानी ने कभी नहीं सोचा था कि उनिवर्सिटी के लास्ट यर में उसकी मुलाकात सिध्धार्थ से हो जाएगी, वो जब भी सिध्धार्थ के साथ होती थी, तो उसे ऐसा लगता था मानो, वो किसी अलग ही दुनिया में पहुँच गई हो, सिध्धार्थ के साथ बिताए सभी पल उसके लिए बहुत खास होते थे, सिध्धार्थ के साथ रहकर उसे वक्त का पता ही नहीं चलता था, शिवानी नहीं जानती थी कि वो किस रास्ते पर चल रही है और ये रास्ता उसे कहा ले जाएगा, विचारी शिवानी इस वक्त ख माहों से खुद को छुडाने की बहुत कोशिशें कर रही थी। लेकिन अफसोस सिध्धार्ट के सामने उसकी सारी मेहनत बेकार हो गई। शिवानी को इतना स्ट्रगल करता दीख सिध्धार्ट मुस्कुरा रहा था। उसके बाद वो शिवानी के माथे पर किस करते हुए बोल पर नचाने क्यों सिध्धार्ट की बातें सुनकर शिवानी के दिल को एक अलग ही खुशी मिल रही थी। उसकी बातें शिवानी के कानों में लगातार गूंज रही थी। सिध्धार्ट बड़े प्यार से शिवानी के बालों को सहला रहा था। उसकी बातों से साफ पदा च जाता था हो सकता है ये सब इसलिए हो रहा था क्योंकि वो पहले भी इस तरह नशे की हालत में एक दूसरे को किस कर चुके थे शायद यही वज़ा थी कि सिध्धार्थ के करीब आने पर शिवानी की बॉड़ी रियाक्ट करने लगी थी शिवानी बहुत कोशिश कर रही थी ल सिर्फ मेरी हो मैं तुम्हें बहुत प्यार करूँगा और मैं तुम्हें दुनिया की हर वो खुशी दूँगा जो तुम डिजर्व करती हो वक्त के साथ मैं तुम्हारे सारे घाव भर दूँगा जो तुम्हें उस आरव ने दिये हैं अगर इसके बाद भी तुम आरव को नहीं भूल पाओगी तो मैं आरव का सबस्टिट्यूट तक बनने को तयार हूँ। एक ना एक दिन तुम्हें पता चली जाएगा कि मैं तुम्हें कितना प्यार करता हूँ। सिधार्थ नहीं आगे कहा। सिधार्थ शिवानी हैरान होते हुए बोले। उसने कभी नहीं सोच था कि सिधार्थ जैसा अकड़ू और अभिमानी लड़का भी ऐसा कुछ कहेगा। आखिर सिधार्थ आरव का सबस्टिट्यूट कैसे बन सकता था। वो तो आरव से बहुत अलग था। मुझसे प्रॉमिस करो कि आज के बाद तुम कभी उस आरव को अपने रूम में नहीं आने दोगी और हाँ दुबार उस इंसान के लिए कभी मत रोना। ये सुनकर शिवानी चुप पड़ गई। वो सिधार्थ से नजरे नहीं मिला पा रही थी। वो दोनों अभी तो रिलेशन्शिप में भी नहीं आये थे। लिकिन इसके बावजूद थोड़ी दिर पहले स सिधार्थ ने उसे passionately किस किया था। इस वक्त शिवानी के दिमाग में बहुत सी बातें घुम रही थी। वो अभी आरव के गम से बाहर नहीं निकल पाई थी। कि तभी सिधार्थ ने अचानक उसके रूम में आकर उसे और confuse कर दिया था। ठीक है तो अब मुझे जाना मैं तुमसे आज रात डिनर पर मिलूँगा। मैंने तुमसे अभी जो कुछ भी कहा वो भूलना मत। इतना कहकर सिधार्थ शिवानी के नजदीक आया और फिर उसके कान में फुस फुसाते हुए आगे बोला। वैसे तुमाज उस ब्लाक ट्रेस में बहुत होट लग रही थी। ये सुनकर शिवानी को समझ नहीं आया कि वो किस तरह रियाक्ट करे। सिधार्थ की बात सुनने के बाद उसका दिल जोरों से धड़क रहा था। तभी शिवानी अपनी नजरें उठा कर सिधार्थ की बड़ी-बड़ी समंदर जैसी आँखों में देखने लगी। सि अपने होटों को साफ करते हुए वो रूम से बाहर आ गया। वो जैसे ही रूम से बाहर निकला तो रमन वहीं बाहर खड़ा था। वो सिधार्थ को शिवानी के रूम से बाहर आता देख कर हैरान रह गया। उसे लगा था कि सिधार्थ बहुत पहले ही वहां से चला गया हो रमन कुछ बोलने की हालत में नहीं था उसके गले से आवाज तक नहीं निकल रही थी लेकिन फिर भी उसने हिम्मत करते हुए सिधार्ट से कहा तुम शिवानी माम के रूम में क्या कर रहे थे? मैं और शिवानी किस कर रहे थे? मैं नहीं चाता था कि कोई हमें डिस्टरब करे इसलिए मैंने दर्वास अंदर से लॉक कर लिया था सिधार्ट ने लापर वाही से कहा सिधार्ट की बातों से लग रहा था कि उसके लिए ये कोई बड़ी बात नहीं थी वो तो ये सब रमन को बड़े आराम से बता रहा था रमन सिधार्ट की बात सुनकर हैरान रह गया वो शिवानी का असिस्टंट था उसे शिवानी की परसनल लाइफ के बारे में इतना कुछ जानने की कोई जरूरत नहीं थी क्या सिधार्ट ने रमन को ये सब बात बता कर सही किया था कुछ देर पहले ही आरव शिवानी की लिपस्टिक के निशान के साथ उसके रूम से बाहर निकला था और अब सिधार्ट जैसा हैंसम लडगा उसके रूम से बाहर आया था और तो और सिधार्थ ये भी कह रहा था कि वो दोनों रूम में किस कर रहे थे अचानक रमन बड़े ध्यान से सिधार्थ के होटों की तरफ देखने लगा सिधार्थ के होटों पर अभी शिवानी की पिंक लिप्स्टिक का रंग था भले ही सिधार्थ ने टिश्यू पेपर से उन्हें साफ कर लिया हो पर उसे देख कर साफ पता चल रहा था कि उसने अभी अभी किसे को किस किया था क्या शिवानी मैम के बहुत सारे बॉइफ्रेंड है रमन मन ही मन बड़बडाया सिधार्थ तुम कबसे शिवानी मैम के ये कहते हुए रमन ने खुद को शांत करने की कोशिश की और फिर गहरी सांस लेते हुए आगे बोला शिवानी मैम और तुम तो सिर्फ पडोसी हो ना किसने कहा कि हम दोनों सिर्फ पडोसी है तुम्हें पता है अकसर पड़ोसी बड़ी आसानी से एक दूसरे के प्यार में पढ़ जाते हैं सिध्धार्ट ने मुस्कुराते हुए कहा तो फिर आरव का क्या? वो शिवानी मैम के रूम में क्या कर रहा था? रमन ने हिच की चाते हुए पूछा आरव का नाम सुनकर सिध्धार्ट के चेहरे के एकस्प्रेशन बदल गए इससे पहले की रमन आगे कुछ कह पाता सिध्धार्ट ने उसे समझाते हुए कहा तुम्हारव पर नजर रखना मैंने ही चाता कि वो शिवानी के पास आए उसे शिवानी के आसपास भी भटकने मत देना सिध्धार्ट की बात सुनकर रमन को समझ नहीं आया कि वो आब आगे क्या कहे सिध्धार्ट शिवानी मैंने अभी अभी अपना करियर शुरू किया है उनके लिए रिलेशन्शिप में आने का ये सही वक्त नहीं है और तो और मेरी कमपनी ने भी उन्हे तुम्हारी कमपनी शिवानी को इसके लिए कुछ नहीं कहेगी क्या तुम्हारी कमपनी का मैनेजर नहीं जानता कि मैं कौन हूँ सिध्धार्ट ने रमन की बात काटते हुए कहा इसके बाद सिधार्थ रमन को समझाते हुए बड़े प्यार से बोला मेरी खुद की फिल्म कमपनी है मैं एक जाना माना डारेक्टर हूँ मेरा फ्यूचर बहुत ब्राइट है मैं हमेशा शिवानी को सपोर्ट करूँगा क्या इसके लिए तुम्हारी कमपनी शिवानी के साथ कॉंट्राक्ट खत्म कर देगी अगर ऐसी बात है तो मैं शिवानी को आगे बढ़ने में मदद करूँगा मेरे पास पैसा और रिसोर्सिस दोनों है देखो रमन तुम्हारा काम शिवानी के साथ रहना है तुम्हें ध्यान रखना चाहिए कि वो कब किस से मिल रही है इस तरह उसके रूम में कभी किसी को मताने देना रमन सिधार्थ की बात से सहमत था entertainment industry में ज्यादतर powerful लोग या तो डारेक्टर थे या फिर film company के ओनर और सिधार्थ तो डारेक्टर होने के साथ साथ film company का ओनर भी था सिधार्थ अमेरिका में पला बढ़ा था वो बहुत बड़े बड़े लोगों को जानता था रही बात आरव की तो वो बहुत जल्द अपनी company के साथ contract खत्म करने वाला है माना यहाँ इंडिया में उसके बहुत fans है लेकिन क्या उसका background मेरी तरह strong है क्या वो मेरी तरह handsome और young है क्या उसके पास शिवानी को खुश करने की काबिलियत है ये सब सुनने के बाद रमन के पास बोलने को कुछ नहीं था रमन आरव और सिधार्थ के बारे में ज्यादा कुछ नहीं जानता था लेकिन सिधार्थ की बातों से वो समच चुका था कि सिधार्थ खुद को लेकर बहुत confident है वैसे तो उमर में सिधार्थ शिवानी से भी छोटा था लेकिन आज कल के जमाने में एज इतना माइने नहीं रखती माइने रखता है तो बस दो लोगों का एक दूसरे के लिए प्यार और affection रमन पूरी तरह से सिधार्थ की बातों से सहमत था शिवानी को ये सारी facilities इसलिए मिल रही थी क्योंकि अर्मान ने कंपनी के owner से उसके लिए बात की थी सिधार्थ अर्मान का brother in law था रमन में सिधार्थ की बात ना मानने की हिम्मत नहीं थी रमन मुझे अपना phone number दो इतना कहकर सिधार्थ ने अपना phone pocket से निकाला और आगी बोला अब जब भी मैं शिवानी से बात नहीं कर पाऊँगा तो मैं तुम्हें contact करूँगा और हाँ अगर कोई भी उसे परेशान करे तो मुझे phone कर देना अगर शिवानी का mood भी खराब हुआ तब भी तुम मुझे बताओगे लेकिन मैं तुम्हें अपना number क्यों दूँ इसके क्या जरूरत है रमन को लगा कि सिधार्थ को उसके number की जरूरत क्यों पढ़ने लगी ऐसे अचानक सिधार्थ उसका number क्यों मांग रहा था क्योंकि मैं शिवानी को पसंद करता हूँ मैं उन लोगों की टच में रहना चाता हूँ जिन से शिवानी बात करती है तुम तो उसके assistant हो इसलिए तुम्हारा number तो मेरे पास होना बहुत जरूरी है अगर किसी दिन मैं उसे ढूंड नहीं पाया तो मैं तुम्हें contact कर सकता हूँ सिधार्थ ने serious होते हुए कहा इतना कैकर सिधार्थ ने अपना phone pocket में डाला और फिर वो चुपचा पहां से चला गया इसके बाद रमन ने room में आकर जट से दर्वासा बंद कर लिया रमन मनीमन सोच रहा था कि अगर आज यहां जो कुछ भी हुआ उसके बारे में मेडिया को पता चल गया तो कल ये सब न्यूज की headlines में होगा रमन जैसे ही शिवानी के room में आया तो उसने देखा कि शिवानी बेट पर चौकणी मार कर बैठी हुई थी उसने अपने हाथों से चहरे को छुपा रखा था शिवानी में माप ठीक तो है कहीं सिधार्द ने आपके साथ कुछ गलत तो नहीं किया रमन ने घबराते हुए कहा room की हालत देखकर साफ पता चल रहा था कि उन दोनों के बीच किसके अलावा और कुछ नहीं हुआ था ये देखकर रमन ने राहत की सांस ली रमन की बात सुनकर शिवानी हैरान होते हुए उसकी तरफ देखने लगी शिवानी के होटों की लिपस्टिक पूरी तरह से मिट चुकी थी उसके बाल बिखरे थे और आखों से आंसू लकातार बह रहे थे उसको देखकर साफ पता चल रहा था कि आज का दिन उसके लिए बहुत मुश्किलों से भरा था शिवानी माम क्या आपको आरव और सिद्धार्द दोनों ने किस किया है ये सब कहते हुए रमन थोड़ा गुस्से में था उसे खुद पर भी शर्मा रही थी क्योंकि वो अपनी ड्यूटी ठीक से नहीं निभा पाया था रमन नहीं जानता था कि इस वक्त शिवानी कैसा फील कर रही थी तबी शिवानी ने हिच के चाते हुए रमन से पूछा क्या तुमने सिद्धार्द को अपना कॉंटाक्ट नंबर दी दिया हाँ मैंने उसे मना नहीं किया मुझे नहीं पता कि आपका सिद्धार्द के साथ क्या रिष्टा है क्या आप दोनों एक दूसरे को डेट कर रहे हो रमन ने धीमी आवाज में पूछा नहीं शिवानी अपना सिर नामे हिलाते हुए बोली और आरव रमन ने आगे कहा क्या आप एक साथ दो लड़कों को डेट कर रही हो वैसे मैं आपकी फीलिंग्स समझ सकता हूँ सिद्धार्द और आरव दोनों ही बहुत अट्राक्टिव है लेकिन क्या ऐसा करना सही है रमन की बात सुनकर शिवानी चुप पड़ गई वो ऐसा कभी नहीं कर सकती थी उसने तो ऐसा कुछ करने के बारे में सूचा तक नहीं था शिवानी मैम अगर आप चाहो तो मुझसे बात करके अपना मन हलका कर सकती हो आपका असिस्टन्ट होने के नाते मुझे ये जानने का पूरा हक है कि आपकी लाइफ में चल क्या रहा है तभी तो मैं आपको प्रोटेक्ट कर पाऊंगा रमन ये कहते हुए घुटनों के बल शिवानी के पास आकर बैठ कया मैं जानता हूं कि सर ने आपको किसी भी लड़के के साथ रहने से मना किया है मुझे ये भी अच्छे से पता है कि हमारा हमारी फीलिंग्स पर कोई कंट्रोल नहीं होता हमें कब किस से प्यार हो जाए या हमें कैसे पता होगा भगवान ना करे कल आपके साथ कोई अन्होनी हो गई तो मैं कमपनी को क्या जवाब दूँगा मैं आपका असिस्टन्ट ही नहीं बलकि एक अच्छा दोस्त भी तो हूँ आप मुझे खुल कर सब बता सकती हो कंपनी के मैनेजर से ज्यादा मैं आपकी बात सुनूँगा अगर फ्यूचर में कुछ भी होता है तो मैं आपका साथ देने के लिए तयार हूँ तुम सिधार्ट से बात करने के बाद अपनी कमपनी के खिलाफ जाने को भी तयार हो शिवानी हैरान होते हुए बोली अगर मैं आरव को सिधार्ट के साथ कंपेर करूँ तो मेरे हिसाब से सिध्धार्थ आपके लिए परफेक्ट है इतना कहकर रमन शिवानी को समझाते हुए आगे बोला सिध्धार्थ बहुत हैंसम है उसका फैमिली बैक्राउंड बहुत स्ट्रॉंग है अगर आप फ्यूचर में उससे शादी करोगी तो वो कभी आपको दुखी नहीं होने देगा अगर सिध्धार्थ आपके साथ होगा तो आप उंचाईयों को चूँ सकती हो क्या पता आप म्यूजिक इंडस्ट्री की सबसे बड़ी स्टार बन जाओ और सबसे इंपोर्टन्ट बात सिध्धार्थ से बात करने के बाद मैं ये तो जान गया हूँ कि वो आपके लिए बहुत सीरियस है सिध्धार्थ ने अभी मुझसे मेरा नमबर मांगा क्योंकि वो आपको लेकर बहुत परेशान था दूसरी तरफ कभी ऐसा क्यों नहीं किया पता है जब मैं भागता हुआ आरव के पास पहुचा तो उसने मुझसे ढंक से बात तक नहीं की सिध्धार्थ ने बहुत देर तक मुझसे बात की वो सच में एक अच्छा लड़का है उसे आपकी बहुत फिक्र है शिवानी जानती थी कि सिध्धार्थ को बात करना बहुत अच्छे से आता है रमन को सिध्धार्थ उसके बात करने के तरीके से ही पसंद आ गया था वो अभी जानता नहीं था कि उसने शिवानी के लिए कितना कुछ किया था यहां दूसरी तरफ आरव ने आज तक शिवानी के लिए कुछ नहीं किया था शिवानी ने रमन की बात का कोई जवाब नहीं दिया ये देखकर रमन ने आगे कहा सिधार्थ आपके लिए काफी है फिर आप दो लड़कों को एक साथ डेट क्यों कर रही हो रमन की बात सुनकर शिवानी चुप पड़ गई किसने कहा कि मैं उन दोनों को डेट कर रही हूँ आरव मेरा पहला प्यार था हम स्कूल टाइम से एक दूसरे को डेट कर रहे थे लेकिन मैं बहुत पहले ही उससे ब्रेक अप कर चुकी हूँ मैंने सोचा भी नहीं था कि वो दुबारा मेरी जंदगी में वापस आ जाएगा कंपनी को इसके बारे में कुछ मत बताना मैंने आज उससे सारे रिष्टे तोड़ दिये हैं अब से आरव और मेरे बीच कोई रिष्टा नहीं